हेलो, नमस्कार, वनकम, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही channel magnet brains IIT JEE and NEET में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा। अरे अब तो बहुत पहचान हो गई है आपकी और हमारी, और आप एक ऐसे प्लेटफॉर्म पर आ चुके हैं भाई जो कंप्लीटली फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है। फ्री का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ किया गया हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। बदले में हम चाहते हैं थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सपोर्ट आपसे, और वो आप हमें कैसे दे सकते हैं, दे सकते हैं बहुत सारे तरीके से। देखो आप कमेंट वमेंट तो किया करो यार, कमेंट अगर आप करोगे तो कमेंट से हमारा और आपका जुड़ाव बढ़ता जाएगा, गहरा होता जाएगा, तो ये आपको करना पड़ेगा। इतना तो आप हमारे, हमारे लिए कर ही सकते हैं, चलो बाकी को छोड़ो, मेरे लिए तो कर ही सकते हो ना, अपना तो बहुत पुराना रिश्ता है। <laughs> चलो ठीक है, ओके। तो मैं कमेंट्स में आपका लगातार इंतजार करता रहता हूं। आज की बात करें तो आज हमें क्या स्टार्ट करना है, आज हमें पढ़ना है electric charges and fields में Electric Dipole. आप सोचेंगे कि सर अभी आपने electric field लाइंस नहीं पढ़ाई है, पढ़ा देंगे, पढ़ा देंगे, टेंशन मत लो। इंपॉर्टेंट जो चीज़ है उसे हम पढ़ लेते हैं। Electric field लाइंस के चक्कर में ऐसा कोई भी टॉपिक नहीं है जो आपका रुक जाएगा, इसलिए मैं आपको Electric Dipole पहले पढ़ा दे रहा हूँ। इसके बाद मैं आपको टॉर्क ऑन Electric Dipole पढ़ा दूंगा। इसको पढ़ने के बाद हम फील्ड लाइंस पढ़ लेंगे, ठीक है ना। चलो तो आज का टॉपिक हमारा होने वाला है Electric Dipole. Dipole क्या होता है, डायपोल अगर आपने पहचान लिया है तो उसके बाद उसकी फील्ड कैसे जनरेट होती है, कहां कहां जनरेट होती है, अलॉन्ग the axis होती है, इक्वेटोरियल पॉइंट पर होती है, ये सारी बातें आज के लेक्चर में हमें करना है, ठीक है ना। तो आप तैयार हैं तो अपनी कॉपी, पेन, दिमाग, नोट्स, पानी की बॉटल, ये सब लेकर बैठें और लगातार लेक्चर को देखते चले। जहां जरूरत पड़े वहां रोक लीजिए वीडियो को, नोट्स अच्छे से बना लीजिए। जब मैं आपको, अ, कुछ चीज़ें बता रहा होता हूं, बहुत सारी चीज़ें बोर्ड पर लिखी रहती हैं, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें जो दिमाग में आ जाती हैं वो बोलते बोलते मैं डिलीवर कर देता हूं। तो मैं चाहता हूं कि ऐसी कोई भी चीज़ ना आपको बताऊं या ऐसी कोई भी, अ, गलती ना करूं कि बोर्ड पर वो इन्फॉर्मेशन आपको ना लिखी मिले जो मैंने आपको बताई है। बट फिर भी अगर एक दो टॉपिक या एक दो इन्फॉर्मेशन ऐसी लगती है कि वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो आप उसे क्या कर सकते हैं, अपने नोट्स में उतार सकते हैं, ठीक है ना। यही तो कला होती है अच्छे नोट्स बनाने की। चलिए भाई, तो बिना किसी देरी के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। <clears throat> NEET के लिए एक स्पेशल कोर्स मॉड्यूल बनाया गया है Magnet Brains के द्वारा, और वो ये है कि हम आपको टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन वीडियोस देते हैं। उन वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आप डीपीपी डाउनलोड कर सकते हैं। डीपीपी डाउनलोड करने के बाद डीपीपी को सॉल्व करना है, उसमें पोहा नहीं खाना है, इडली नहीं खाना है, है ना, उसमें परमल नहीं खाना है, भेल नहीं खाना है। डीपीपी सॉल्व करने के लिए अगर आपने किसी की मदद ली है या बिना मदद के भी आपसे सॉल्व हो गया है तो वेरी गुड, और अगर नहीं हो पाता है तो आपको क्या करना है, डीपीपी के वीडियो सोल्यूशन आते हैं वो देख लेना है, ठीक है ना। चैप्टर वाइज एमसीक्यूज आपको प्रोवाइड किया जाते हैं, पीवाईक्यू वीडियोस आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, डाउट सॉल्विंग सेशन आपके लिए होने लगे हैं। मतलब आप लेक्चर में आस्क your doubt के पर जाकर आस्क your doubt पर अपने लिंक, अपने डाउट भेज सकते हो। उस डाउट को हम क्या कर देंगे, तुरंत क्लियर कर देंगे। मतलब हर एक वीक के डाउट जो क्लियर होते हैं, अ, इकट्ठे होते हैं, वो हम क्लियर कर देते हैं। उसके बाद हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको वन शॉट रिवीजन भी दे दें, और साथ ही साथ आखिर में एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाने की कोशिश की जा रही है जहां पर आप टेस्ट देकर ये पक्का कर पाएंगे कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी चल रही है, ठीक है ना। चलो तो आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को, जो है क्या, Electric Dipole.
अब ये डायपोल से आप समझ गए होगे भैया एक पोल ये होगा, एक पोल ये होगा, ठीक है, ओके। इलेक्ट्रिक है तो यहाँ पर सब इलेक्ट्रिक चार्जेस से रिलेटेड होगा, ठीक है। Electric field intensity due to an electric dipole at a point on the axial line, electric field intensity due to an electric pole. हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं ये वो बेसिकली वो बता रहे हैं हमें। क्या हमें पढ़ना है? Electric field intensity due to an electric dipole at a point on the axial line, यानी कि हमको अलोंग द एक्सिस डायपोल के कारण कितनी फील्ड जनरेट होती है वो पढ़ना है। electric field इंटेंसिटी पढ़नी है हमको electric dipole के कारण इक्वेटोरियल लाइन पर, यानी कि एक्सिस के परपेंडिकुलर, ठीक। और हमको एक जनरल पॉइंट पर भी electric field फाइंड आउट करनी है ड्यू टू अ डायपोल। आज के लेक्चर में हम ये चीज करने वाले हैं। चलो बेसिकली तो हम ये देखेंगे डायपोल होता क्या है, किस चीज को आप डायपोल बोल सकते हो, ठीक। अब आप देखिए यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, है ना, देखिए सीबीएसई के हिसाब से जो इंपॉर्टेंट है वो मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूं, लेकिन जहां जहां आपको लगेगा कि यार नहीं सर आप ये भी बता दीजिए कि हमारे एग्जाम में, स्कूल एग्जाम में क्या आ सकता है, वो भी मैं आपसे डिस्कस करते हुए चलूंगा, ठीक है ना। लेकिन NEET के लिए क्या इंपॉर्टेंट है उस पर ज्यादा फोकस करूंगा, क्योंकि आपका भी फोकस उस पर ज्यादा होना चाहिए। चलो तो डायपोल जब हमको बनाना होता है तो हम एक चार्ज लेते हैं, नेगेटिव चार्ज, और उतने ही मैग्नीट्यूड का हम क्या ले लेते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज ले लेते हैं, ठीक है ना। एक नेगेटिव चार्ज है और उतने ही मैग्नीट्यूड का क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। बस क्या है भैया, एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है, ठीक है। इनको हम क्या करते हैं, थोड़े डिस्टेंस पर रख देते हैं। थोड़े डिस्टेंस मतलब छोटे डिस्टेंस पे, छोटा डिस्टेंस बोल सकता हूँ, बिल्कुल बोल सकते हैं सर। इनको हम क्या करते हैं, ऐसे छोटे डिस्टेंस पर रख देते हैं। जनरली जो डिस्टेंस होता है ये क्या होता है, स्मॉल होता है। ये डिस्टेंस क्या होता है भाई, स्मॉल होता है, है ना। इसको अच्छा अभी के लिए मैं इसको एल लेंथ बोल दे रहा हूं, लेकिन जब हम डेरिवेशन करेंगे, है ना, जब हम डेरिवेशन करेंगे तो डेरिवेशन आसान हो जाए, है ना, उसको उसमें हमको one by two, two by three ऐसी कोई टर्म्स देखने को ना मिले फ्रैक्शन वाली, इसलिए हम वहां पर डेरिवेशन में लेंथ को क्या मान लेंगे, टू एल मान लेंगे, ठीक ना। अभी से बता दे रहा हूं, कंफ्यूज मत होना। अभी मैंने इसको लेंथ को एल बोला हुआ है, बट जब हम डेरिवेशन में उतरेंगे तो डेरिवेशन को आसान बनाने के लिए मैं इस लेंथ को टू एल बोलने लग जाऊंगा, ताकि जब उस लेंथ को आधा किया जाए तो एल एल हो जाए वो लेंथ। अगर मैं एल को आधा करूंगा तो L by two, L by two हो जाएगा, वो दिक्कत वाली बात है, अच्छा नहीं लगता, बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। एनालिसिस को आसान बनाने के लिए, डेरिवेशन को आसान बनाने के लिए मैं डेरिवेशन में इस लेंथ को क्या मान लूंगा, टू एल मान लूंगा। चलो वो बात अलग है। मैं बोल रहा हूं कि जो चार्जेस हैं ये क्या होते हैं भाई, जनरली स्मॉल होती है ये लेंथ, है ना। ये जो डिस्टेंस होता है दो चार्जेस के बीच में, ये कैसा होता है, स्मॉल डिस्टेंस होता है। ये बात आप याद रखिएगा, है ना, स्मॉल डिस्टेंस होता है, है ना। इसलिए जब आपको एग्जाम में डायपोल लिखा होगा, है ना, एग्जाम में जब आपको डायपोल दिया जाएगा और कुछ मेंशन नहीं किया जाएगा तो आप डायपोल को क्या मानेंगे, शॉर्ट डायपोल ही मानेंगे। शॉर्ट डायपोल का मतलब ये होता है कि जो लेंथ है वो बहुत छोटी है, इनके बीच का जो सेपरेशन है वो बहुत छोटा है। तो अगर आपको एग्जाम में कुछ गिवन नहीं है, है ना, तो आप क्या मानेंगे, शॉर्ट डायपोल ही मानकर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। पक्की बात? हाँ सर पक्की बात। चलिए तो पहली बात यह होती है कि जो डायपोल होता है, डायपोल आप किसको बोलते हो? जब इक्वल एंड अपोजिट चार्ज किसी स्मॉल डिस्टेंस पर मैं जाकर रख देता हूं तो मैं बोलता हूं ये क्या बन गया है, एक डायपोल बन गया है। पक्की बात है? हाँ सर पक्की बात है। चलिए अब बेसिकली डायपोल जो होता है क्या क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। An electric dipole is a system of two equal and opposite charges separated by a very small and finite distance. यहाँ इंपॉर्टेंट है, वेरी स्मॉल। क्वेश्चन पूछा गया है कि बताओ डिस्टेंस कैसी होती है, तो स्मॉल डिस्टेंस होती है। ठीक है, पहला पॉइंट डन। दूसरा, the strength of an electric dipole is measured by a vector quantity known as electric dipole moment. अब इसकी बात जरा हम करेंगे। <clears throat> हमको जब भी क्या करना होता है, strength of the electric dipole नापनी होती है। क्या? Strength of the electric dipole जब हमको नापनी होती है तो हम बोलते हैं भैया उसको हम मेजर करेंगे एक वेक्टर क्वांटिटी से, और वेक्टर क्वांटिटी क्या है? Electric dipole moment. क्या है? Electric dipole moment. ठीक है, Electric dipole moment से आप क्या नाप रहे हो? स्ट्रेंथ नाप रहे हो। यार मैं इलेक्ट्रिक बोल नहीं रहा हूं तो आप टेंशन तो नहीं हो जाएगी आपको? अगर मैं dipole moment बोल दूं तो अभी आप समझ जाना कि वो Electric dipole moment ही है। ठीक, चलिए, तो dipole moment, dipole moment, dipole moment जो होता है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। क्या होती है? एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। उसको आप रिप्रेजेंट कैसे करते हो? पी वेक्टर से। कैसे रिप्रेजेंट करते हो? पी वेक्टर से। ठीक, पक्की बात है। क्या करता है dipole moment? Strength of the dipole नापता है। क्या नापता है? स्ट्रेंथ ऑफ डायपोल नापता है, स्ट्रेंथ ऑफ डायपोल नापता है। ठीक, एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, स्ट्रेंथ ऑफ डायपोल नापता है क्या? आपका dipole moment, और इसको आप रिप्रेजेंट किससे करते हो? पी वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। Its magnitude is equal to, its magnitude is equal to the product of its magnitude of either charge and distance between the two charges. मतलब अगर आपको इस dipole moment का क्या निकालना है, मैग्नीट्यूड निकालना है, अगर आपको इस dipole moment का मैग्नीट्यूड निकालना है तो वो आप कैसे निकाल सकते हो? वो आप निकाल सकते हो दोनों चार्जेस के किसी भी चार्ज का आप मैग्नीट्यूड ले लो। क्या ले लो? मैग्नीट्यूड ले लो। ध्यान से सुनना, मैं यहां साइन नहीं ले रहा हूं, दोनों ही चार्ज का मैग्नीट्यूड बराबर है, साइन अलग अलग है बस। तो जब मैं यहां पर मैग्नीट्यूड निकालने जाता हूं तो मुझे साइन से मतलब नहीं होता है, ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए। तो दोनों चार्ज में से किसी का भी आप मैग्नीट्यूड ले लो, क्योंकि दोनों की मैग्नीट्यूड क्या है, बराबर है। तो Q into distance between them, distance कितनी है, L है, डिस्टेंस कितनी है, L है। और अगर इन दोनों के बीच की डिस्टेंस 2L हो जाती तो, अगर इन दोनों के बीच की डिस्टेंस 2L हो जाती तो यहां पर आप क्या लिख देते, 2L लिख देते। क्या ये बात आपको समझ में आई? हाँ सर समझ में आ गई। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं Q into L, Q into L. This is nothing but, this is nothing but magnitude of dipole moment. This is magnitude of dipole moment, magnitude of dipole moment. बात समझ में आ गई? हाँ सर समझ में आ गई। क्लियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब भैया आपके पास अगर जो आपका dipole moment है वो एक वेक्टर क्वांटिटी अगर है, देखो किसी भी वेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए चाहिए एक तो मैग्नीट्यूड और दूसरा क्या चाहिए, डायरेक्शन। दो चीज, दो चीज चाहिए कि नहीं चाहिए? हाँ सर चाहिए। मैग्नीट्यूड तो आपने निकाल लिया, अब बात आती है डायरेक्शन की। तो डायरेक्शन के बारे में आप क्या कह सकते हो? आओ देखो नेक्स्ट पॉइंट उसी पर है। The direction of dipole dipole moment is from negative charge to positive charge. बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या कि अगर आप बात करोगे कि डायरेक्शन क्या है किसकी, अरे भाई dipole moment वेक्टर क्वांटिटी है ना, उसकी डायरेक्शन क्या है, तो उसकी डायरेक्शन हमेशा नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की ओर होती है। उसकी डायरेक्शन हमेशा नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की ओर होती है। इसको आप बोलते हो dipole moment की डायरेक्शन। हमेशा ऑलवेज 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 कहां से कहां होती है, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होती है, नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ होती है, ठीक है ना। तो यहां पर लिखा हुआ है the direction of dipole moment is from negative charge to positive charge always. अच्छा, अगर डायपोल ऐसा बना हुआ है, नेगेटिव चार्ज ये है और पॉजिटिव चार्ज ये है, फिर बताओ बताओ dipole moment की डायरेक्शन कहाँ होगी? dipole moment की डायरेक्शन होती है नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। बात समझ में आई कि नहीं? हाँ, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ P vector. This is dipole moment की डायरेक्शन। और अगर आपसे बोलेगा इसका मैग्नीट्यूड कोई निकाल कर बता दो, तो मैग्नीट्यूड क्या होता है, इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, एल बोल दिया आपको, कितनी है, एल है, तो आप बोलोगे Q into L. This is the magnitude of dipole moment. क्या बताता है dipole moment? क्या बताता है? स्ट्रेंथ ऑफ द डायपोल बताता है। क्या बताता है? स्ट्रेंथ ऑफ द डायपोल बताता है कि कितने स्ट्रेंथ से ये डायपोल एक दूसरे के साथ एक दोनों चार्ज को बांधा हुआ है। आई मेरी बात समझ में? Okay, next, SI unit is coulomb metre. SI unit is coulomb metre. अच्छा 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 अच्छा, एसआई यूनिट इज क्या है? Coulomb metre. देखो ना, ये कूलॉम्ब, ये मीटर। अच्छा, कूलॉम्ब डायमेंशन देख ले, ए टी इंटू एल, यही होगा डायमेंशन, बताओ मुझे, A into T into L, coulomb is A I. अरे हाँ कि ना भैया, ये देखो ना, चार्ज क्या होता है, ए इंटू आई, सॉरी अपना I into T, current into time. तो करंट के लिए आपने यहाँ पर एम्पर, एम्पियर ले लिया, टाइम के लिए आपने टी ले लिया और मीटर के लिए आपने एल ले लिया, तो ये क्या हो गया, A T L is the dimension. चलो वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, डायमेंशन भी आपने क्या कर लिया, लिख लिया, ठीक है ना। चलो वेरी गुड, आगे बढ़े। तो ये हो गई भाई electric dipole की बात जो आपके बिल्कुल काम की थी। एक इंपॉर्टेंट बात आपको ये याद रखनी है कि स्मॉल डिस्टेंस होती है, है ना। दूसरी बात आपको ये याद रखनी है कि अगर आपको मेंशन नहीं है, सिर्फ डायपोल बोला है क्वेश्चन में, तो आप अपने आप अज्यूम कर लोगे कि वो कैसा डायपोल है, शॉर्ट डायपोल है। क्या है? शॉर्ट डायपोल है। ये बात आप याद रखिएगा, अभी आगे जाके आपको फिर से समझा दूंगा, ठीक है ना। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
एक क्वेश्चन आ गया, लो भाई, सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है। A system has two charges Q A and Q B, दो चार्जेस, ठीक है ना, located at point zero zero minus fifteen centimetre and zero zero plus fifteen centimetre, ठीक है ना। तो एक चार्ज यहां बैठा हुआ है क्यू बी, एक चार्ज यहां बैठा हुआ है क्यू ए। इसका मैग्नीट्यूड देखो प्लस में है, इसका माइनस में है, ठीक है। What are the total charge and electric dipole moment of the system? Total charge and electric dipole moment of the system. चलो वेरी गुड, देखते हैं। टोटल चार्ज की अगर हम बात करें तो Q1 plus Q2 is the total charge. अरे हाँ कि ना, Q1 plus Q2 is the total charge of the system. Total charge of the system on the system, total charge on the system, total charge on the system, ठीक है ना। Q1 plus Q2, very good. एक बात समझिएगा, Q1 की वैल्यू आपको कितनी दी गई है, आप इसको मान लो QA बोल दो और इसको QB बोल दो, कोई दिक्कत होगी क्या आपको इससे? नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है। QA की वैल्यू है plus two point five into ten to the power minus seven coulomb, ठीक, एंड QB की वैल्यू कितनी है, minus two point five into ten to the power minus seven coulomb. ये कट गया तो भैया यहाँ पर आ गई वैल्यू कितनी, total charge on the system is zero. System पूरा मिलकर बन रहा है भाई, ये पूरा सिस्टम ये दो चार्जेस से मिलकर बनेगा। आई मेरी बात समझ में? हाँ सर, पक्की बात है। तो आप जब डायपोल बनाते हो ना, यहाँ पर एक चीज समझो आप कि आपने जो डायपोल बनाया है, दिस इज योर सिस्टम, ये आपका क्या है, सिस्टम है। ये बात आपको पता होनी चाहिए, this is your system, this is your system. Clear? Okay, चलो आगे बढ़ते हैं। और क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है electric dipole moment of the system. Electric dipole moment यानी कि आपसे मैग्नीट्यूड पूछ रहा है, वो कितना होगा, Q into distance between the charges. अच्छा, Q मैग्नीट्यूड चाहिए हमें, वो कितना है, 2.5 into ten to the power minus seven coulomb, ठीक है। डिस्टेंस कितनी है मुझे बताओगे क्या? इन दोनों चार्जेस के बीच की डिस्टेंस कितनी है, ये 15 सेंटीमीटर और ये भी 15 सेंटीमीटर, तो 15 और 15 कितना हो गया, 30 सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो 30 सेंटीमीटर को हम क्या लिख सकते हैं, 0.30, या ऐसे लिख लो 30 into ten to the power minus two metre. लो <clears throat> क्लियर है? हाँ सर एकदम क्लियर है। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 2.5 into ten to the power minus seven into three into ten to the power minus one. सही किया क्या मैंने? हाँ सर बिल्कुल सही किया है। चलिए ये ten to the power minus seven है, ये मैं पॉइंट यहाँ से हटाता हूँ, नीचे जाएगा 10, ऊपर घूम के आएगा तो कितना हो जाएगा ten to the power minus one, तो ten to the power minus two, ten to the power minus seven, ten to the power minus nine हो जाएगा, ठीक है। तो हो जाएगा 75, पच्चीस या पचहत्तर into ten to the power minus nine coulomb metre. This is your dipole moment, this is the magnitude of dipole moment.
क्लियर है? चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> कुछ भी आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए इस टाइप के क्वेश्चन में, कुछ भी नहीं था भाई, आपसे सीधे dipole moment पूछा था, आपको फॉर्मूला लगाना था, आंसर निकालना था। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। System of charges, system of charges का मतलब ये है, देखो सिंपल सी बात यही समझा देता हूं मैं आपको। मान लीजिए आपको ऐसा कोई इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया गया है, है ना, ये आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया गया है, बोला गया सुनिए तो, अरे रुकिए तो, क्यों है खफा, अरे कहिए तो, अरे ऐसी क्या जल्दी जाने की ओ। देखो ये माइनस टू का, टू क्यू का चार्ज है, ये प्लस क्यू का चार्ज है, ये प्लस क्यू का चार्ज है, है ना। नेट Electric Dipole moment आपसे पूछता है वो, नेट Electric Dipole moment अगर आपसे पूछता है तो आप वो कैसे निकालेंगे, जरा इसके बारे में बात करते हैं। आइए, प्यारी सी बात है, नन्ही सी बात है, भोली सी बात है। हमको बताया गया था कि जब भी डायपोल आप बनाओगे तो डायपोल के लिए एक होना चाहिए नेगेटिव चार्ज और उतने ही मैग्नीट्यूड का एक पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, उनके बीच में शॉर्ट डिस्टेंस होनी चाहिए, ठीक है ना। इसको आप बोल देते हो कि आपका एक सिस्टम बनकर तैयार हो गया है। क्या बनकर तैयार हो गया है? एक सिस्टम बनकर तैयार हो गया, और इसी सिस्टम को आप डायपोल बोल देते हो। इसी सिस्टम को आप क्या बोल देते हो? डायपोल बोल देते हो, है ना, Electric Dipole, ठीक है। हम्म, इसमें जो डायपोल आपका बना है, dipole moment भी एक चीज होती है जो स्ट्रेंथ ऑफ द डायपोल बताता है, उसको आप एक वेक्टर क्वांटिटी बोलते हो और उसकी डायरेक्शन होती है हमेशा नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ। अगर आपको इसका मैग्नीट्यूड निकालना है तो आप मैग्नीट्यूड निकालते हो कैसे? क्यू इंटू डिस्टेंस करके। चलिए ये बात भी आपको क्लियर है। अब जरा यहां पर देखिए कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल मैंने आपको गिवन है, मैंने आपको दिया है, 60 डिग्री का एंगल है भाई, 60 डिग्री का एंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये एल लेंथ है, ये एल लेंथ है, ये एल लेंथ है। अब आपसे बोल रहा है नेट Electric Dipole moment बता दो, कैसे निकालें सर? यहां तो एक पॉजिटिव चार्ज है, यहां भी एक पॉजिटिव चार्ज है, लेकिन सर यहां तो माइनस टू क्यू हो गया, कैसे करें? इन दोनों के बीच में बन नहीं सकता क्योंकि अपोजिट नेचर के नहीं है। इन दोनों के बीच में बन सकता था बट यहाँ पर मैग्नीट्यूड सेम नहीं है। इन दोनों के बीच में बन सकता था बट मैग्नीट्यूड सेम नहीं है। तो मैंने बोला कि यार इसको मैं अगर तोड़ कर लिख दूंगा तो आपको कोई दिक्कत है? किसको सर? इसको अगर मैं तोड़ कर लिख दूंगा तो आपको कोई दिक्कत है? मैंने कहा नहीं सर कोई दिक्कत तो नहीं है सच, बताइए ना क्या करना होगा। तो आपने बोला फिर से एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाओ। अरे ऐसी क्या जल्दी जाने की ओ ओ ओ, मेरे ख्याल से सही है, ओके चलो। तो मैंने ये बोला कि सुनो ना, यहां पर अगर मैं थोड़ा सा चेंज लेकर आऊं तो आप मेरी मदद करना, मतलब बताना सही है कि नहीं। मैं यहाँ पर माइनस टू क्यू को एक माइनस क्यू ऊपर लिख देता हूँ, एक माइनस क्यू नीचे लिख देता हूँ, हाँ कि ना? हाँ सर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। एंगल ये कितना है? 60 डिग्री।
ये एंगल कितना है? 60 डिग्री। यहाँ पर एक प्लस क्यू चार्ज है और यहाँ पर भी एक प्लस क्यू चार्ज है, ठीक है। ये है डिस्टेंस एल, ये है डिस्टेंस एल, ये है डिस्टेंस एल, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है, मतलब मेरा मन ये बोलता है कि अब ये एक सिस्टम बन सकता है, ये एक सिस्टम बन सकता है, मतलब ये एक डायपोल बन जाएगा, है ना, ये माइनस क्यू और एक प्लस क्यू मिलकर एक डायपोल बन जाएगा, और ये माइनस क्यू और ये प्लस क्यू मिलकर एक डायपोल बन जाएगा। मानते हो या नहीं मानते? मानते हो या नहीं मानते? बिल्कुल मानते हैं सर। अच्छा, अगर मैं इस माइनस क्यू और इस प्लस क्यू को मिलाकर एक डायपोल बनाता हूं तो इसका एक dipole moment भी होगा जिसकी डायरेक्शन कहां होगी? डायरेक्शन होगी सर ये, this is the direction of dipole moment. Okay, इसका मैग्नीट्यूड निकाला जा सकता है क्या? बिल्कुल निकाला जा सकता है sir. P vector is equals to Q into distance कितनी है भैया? एल। ओके, ये आपको dipole moment की डायरेक्शन मिल गई, उसका मैग्नीट्यूड मिल गया, ठीक है। अगर मैं ये माइनस क्यू चार्ज और ये प्लस क्यू चार्ज कंसिडर करूं तो क्या इससे एक डायपोल बनता है? हाँ सर, इससे भी एक डायपोल बनता है, ठीक है। इसके लिए जो dipole moment की डायरेक्शन होगी क्या वो यहाँ होगी? मैंने कहा बिल्कुल यहाँ होगी, इसमें क्या दो राय है भाई, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ठीक है ना, ये भी पी वेक्टर होगा। अच्छा, इस पी वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकाला जा सकता है क्या? इस पी वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकाला जा सकता है सर, सीखा ही हमने इसलिए है। मैग्नीट्यूड कैसे निकाला जा सकता है? देखो Q into distance L, समझ गया कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। तो क्या आप मुझे इस पॉइंट पर, किस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर आपसे नेट Electric Dipole moment पूछा था ना, तो क्या आप मुझे इस पॉइंट पर नेट Electric Dipole moment बता सकते हो? बता सकते हैं सर। कैसे? अरे भाई वेक्टर का नॉलेज, वेक्टर का नॉलेज यूज करेंगे ना, मतलब सर अरे यार एक देखो पी ए है, एक देखो पी ए है, मानते हो या नहीं मानते? हाँ सर मानते हैं, ठीक है ना। मान लीजिए इसका मैग्नीट्यूड पी निकल कर आया, इसका भी मैग्नीट्यूड क्या निकल कर आएगा? पी ही निकल कर आएगा, दोनों का मैग्नीट्यूड देखो क्या है, सेम है। अच्छा ऐसे नहीं समझना तो ऐसे समझ लो, सीधे सीधे लिख लो, जो आया है वही लिख लो। क्या, एक ये और एक ये, इनके बीच में एंगल कितना है 60 डिग्री। ध्यान से समझना, यहाँ पर जो dipole moment का मैग्नीट्यूड आया है वो आया है Q into L, यहाँ पर जो dipole moment का मैग्नीट्यूड आया है वो कितना आया है Q into L. समझे कि या नहीं समझे? हाँ सर समझ गए, एकदम परफेक्ट समझ गए, ठीक। मुझे बताओ इन दोनों का रिजल्टेंट क्या होगा? ये होगा। अरे दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, तो क्या ये बीच से होकर जाएगा? हाँ सर बीच से होकर जाएगा, 30 डिग्री। बताओ। हाँ सर बिल्कुल सही कह रहे हो आप। अच्छा अगर आपको इसका भी मैग्नीट्यूड निकालना है तो निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हैं सर। मान लीजिए रिजल्टेंट आया है आर, तो आर का मैग्नीट्यूड अगर मुझे निकालना होगा तो वो क्या होगा? ए का स्क्वायर, यानी कि अगर मैं इसको पी ही मान लूँ तो ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B cos कितना? कॉस सिक्सटी। कॉस सिक्सटी कितना होता है? वन बाई टू होता है, आपको दिख नहीं रहा होगा, इसको मैं वाइट से कर देता हूँ। कॉस सिक्सटी होता है वन बाई टू, टू से टू कट जाएगा तो कितना आएगा? थ्री पी का स्क्वायर रूट के अंदर, बाहर निकल आएगा रूट थ्री पी, और पी की वैल्यू कितनी है? Root three Q into L.
Root three Q into L. तो रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड कितना आ गया, root three Q into L. समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। तो आप देख सकते हो कि इन चार्जेस के कारण यहाँ पर जो net dipole electric, electric dipole moment बन रहा है वो कितना बन रहा है, root three times of Q into L. क्या ये बात समझ में आई? हाँ सर। अच्छा, और बेसिक तरीका अगर देखना चाहें आप देख सकते हैं कैसे। देखो इसको भी समझ लो, उसको समझ लिया तो अब आपको ये समझना बहुत आसान हो जाएगा। देखो, अरे कही है तो ये गाना मैंने पता नहीं कहाँ सुन लिया आज, तो मेरे जबान पे चढ़ गया। ऐसा आपके साथ होता है क्या? आपका ऐसा कभी एग्जाम में हुआ है कि आप एग्जाम में पेपर लिख रहे हो, है ना, अपना क्वेश्चन का आंसर निकाल रहे हो और एकदम से आपका दिमाग कहीं और चला जाता है और आपको कोई गाना याद आने लग जाता है, है? मेरे साथ तो बहुत बार हुआ है। पता चला कोई न्यूमेरिकल नहीं बन रहा, परेशान है दिमाग, दिमाग खुद ही चालू कर देता है यार कोई गाना गाना। लगे हैं आप, अरिया जवानी मोरी सुखी सुखी जाए रे, ऐसा होता था मेरे साथ तो बहुत होता है, पता नहीं आपके साथ अगर होता है तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताओ कि हाँ सर ऐसा होता है कि कोई क्रिटिकल काम चल रहा होगा, कोई ऐसा काम जहां पर बहुत दिमाग लगाना होगा और दिमाग मना कर देगा कि नहीं मेरे को तो गाना गाना है, मैं तो गाना गाऊंगा भाई, ऐसा करने लगता है दिमाग। आपके साथ होता है तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताओ। ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ठीक है ना। यहाँ पर भी सेम वही क्राइटेरिया होने वाला है। देखो यहाँ पर ओरिजिन पर मैंने एक चार्ज रख दिया माइनस टू क्यू का, एक चार्ज रख दिया माइनस टू क्यू का। यहाँ से मान लीजिए ए डिस्टेंस दूर इधर कहीं मैंने एक प्लस क्यू चार्ज रख दिया, ठीक, और यहाँ से भी ए डिस्टेंस दूर, यहाँ से भी ए डिस्टेंस दूर यहाँ पर मैंने प्लस क्यू चार्ज रख दिया। अब मैंने बोला कि भाई यहाँ पर नेट Electric Dipole moment बताओ। फिर वही बात की यार यहाँ माइनस टू क्यू है, यहाँ प्लस क्यू है, यहाँ प्लस क्यू है। अब आप लेकिन तरीका समझ गए हो, आपने बोला इस माइनस टू क्यू को, टू क्यू को मैं क्या करूंगा, तोड़ के लिख दूंगा। इसको मैंने तोड़ के कैसे लिख दिया, माइनस क्यू इधर माइनस क्यू इधर। कोई दिक्कत नहीं सर, कोई भी दिक्कत नहीं। अरे समझे मैंने कैसे लिख दिया, माइनस टू क्यू को तोड़ा, माइनस क्यू इधर लिखा और माइनस क्यू इधर लिख दिया। अब ये दोनों मिलकर एक डायपोल बना लेंगे, ये दोनों मिलकर एक डायपोल बना लेंगे, मानते हो या नहीं मानते? अरे सर अब ये नहीं मानेंगे तो फिर सर क्या मानेंगे, सर क्या मानेंगे, क्या यूज कर लूँ, क्या यूज कर लूँ, रेड यूज कर लूँ। चलिए, तो अब इसका मतलब ये है कि इनका जो dipole moment है उसका डायरेक्शन ये होगा, इसका जो dipole moment है उसका डायरेक्शन ये होगा, माइनस से पॉजिटिव की तरफ। मानते हो या नहीं मानते? ठीक है ना। मैग्नीट्यूड तो निकालना बहुत आसान है। अब आप खुद देखो कि ये पॉइंट है, इस डायरेक्शन में एक पी वेक्टर है, इस डायरेक्शन में एक पी वेक्टर है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। आपको कैसे पता मैग्नीट्यूड सेम है? क्योंकि मुझे दिख रहा है ना कि दोनों के बीच की डिस्टेंस ए है, चार्ज का मैग्नीट्यूड भी क्यू है, ठीक है ना। तो हम जानते हैं कि पी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड निकल कर आएगा वो क्यू इंटू एल ही निकल कर आने वाला है, या क्यू इंटू ए ही निकल कर आने वाला है, क्यू इंटू ए ही निकल कर आने वाला है, ठीक, पक्की बात है। हाँ सर, तो ये भी क्यू इंटू ए, ये भी क्यू इंटू ए। अब यहाँ पर ये 90 डिग्री पर है तो इनका जो रिजल्टेंट आएगा वो रूट टू इंटू पी आने वाला है, यानी कि root two times of Q into A आने वाला है। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए, वेरी गुड। ये एंगल कितना होगा, 45 डिग्री।
तो अब आपको समझ में आना चाहिए कि अगर आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं तो आप यहाँ पर चार्ज को तोड़ सकते हैं और इसका एक डायपोल और इसका एक डायपोल बनाना, बना सकते हैं। क्लियर है? पक्का? हंड्रेड परसेंट? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, काम की बात करते हैं। और हाँ हाँ क्वेश्चन आ गया, देखो इसी पर based. Three charges plus Q plus Q and minus two Q are placed at the vertices of an equilateral triangle. What is the dipole moment of the system? ये तो वही चीज आ गई जो मैंने आपको बताया, वही चीज आ गई जो मैंने आपको बताया कि आप एक इक्विलेटरल ट्रायंगल कंसिडर करो, आप एक इक्विलेटरल ट्रायंगल कंसिडर करो, इक्विलेटरल ट्रायंगल कंसिडर करो, ठीक। Three charges plus Q plus Q minus two are placed at the vertices of an equal triangle. चलो अब मैं यहाँ पर अपने मन से प्लेस करता हूँ। मैंने यहाँ पर प्लेस कर दिया माइनस टू क्यू इधर, और इधर कर, कर दिया प्लस क्यू, और इधर कर दिया प्लस क्यू। अब क्योंकि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, ये हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, और ये भी हो जाएगा कितना, सिक्सटी डिग्री। ठीक, सिंपल सी बात, सिंपल सी बात, इस माइनस टू क्यू को मैं लिख सकता हूँ माइनस क्यू इधर, माइनस क्यू इधर, एक डायपोल बन जाएगा ये, एक डायपोल बन जाएगा ये। क्या ये एक डायपोल बनेगा? नहीं। क्या ये एक डायपोल बन जाएगा? नहीं। यहां पर चार्जेस का मैग्नीट्यूड सेम है, बट चार्जेस का साइन भी यहां प्लस है, यहां भी प्लस है, नेगेटिव होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ठीक है ना। चलो तो सिंपल सी बात है कि यहां पर एक dipole moment आएगा ये, यहां पर एक dipole moment आएगा ये, ठीक है ना। हमको पता है कि इसका जो मैग्नीट्यूड होने वाला है वो Q into, हमने मान लिया लेंथ L है, है ना, लेंथ L है, लेंथ L है, कितना होने वाला है, Q into L होने वाला है, ठीक, सिंपल सी बात है। अब वही चीज, ये देखो P, ये देखो P, और इनके बीच का एंगल है 60 डिग्री, तो हम जानते हैं कि यार इसका जो मैग्नेट, इसका जो रिजल्टेंट आएगा वो बीच से चीरता हुआ आएगा, और वो कितना होगा, root three P, root three P. समझे कि नहीं समझे? P का मैग्नीट्यूड आपने निकाला हुआ है Q into L. Clear? पक्का? जी सर, एकदम पक्का, हंड्रेड परसेंट। आगे बढ़ते हैं। ये सब ये NEET वीट में नहीं पूछेगा आपसे, है ना, इतना ईजी आपसे NEET में नहीं पूछेगा। NEET में स्पेशल केसेस आएंगे आगे जाके, उससे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनने वाले। अगर किस्मत बहुत ही अच्छी हुई, बहुत ही लुंजू पुंजू क्वेश्चन आ गया, तो फिर आप ये उम्मीद कर सकते हो कि आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आती है मेन बात, यहां से काम की बात चालू होती है। Electric field intensity due to an electric dipole at a point along the axis. ये इंपॉर्टेंट बात है, ये इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क करता हूं मैं इसको, ठीक है ना। हम यहां पर एक्सियल पोजीशन देखने वाले हैं, एक्सियल पोजीशन यानी कि एंड ऑन पोजीशन भी बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? End on position, end on position. एक क्वेश्चन होते हैं, न्यूमेरिकल होते हैं, उनकी लैंग्वेज में बोला जाता है एक्सियल पोजीशन को एंड ऑन पोजीशन, है ना। यानी कि इसका मतलब ये होता है कि electric field हमें निकालना है along the axis of the dipole. इसका मतलब क्या है? मतलब ये है electric field along the axis of dipole, electric field along the, along the axis of dipole, along the axis of dipole. ठीक है, क्लियर है? हाँ सर एकदम बढ़िया क्लियर है। क्या क्लियर है? अभी पढ़ाया नहीं कुछ तुमको? नहीं नहीं सर, ये बात एकदम क्लियर हो गई है कि हम electric field निकालने वाले हैं एक डायपोल की एक्सिस के अलोंग। ठीक है, चलो आओ जरा मोटा करता हूं पेन को मैं और यहां पर एक डायपोल बनाता हूं क्योंकि अब हमें थोड़े मोटे डायपोल की जरूरत है। ठीक है ना, तो ये हो गया आपका माइनस चार्ज, ये हो गया आपका माइनस क्यू, और थोड़ी सी जगह चाहिए पड़ेगी हमें, तो यहाँ पर मैं करता हूँ ख़त्म। ये हो गया आपका प्लस क्यू चार्ज। क्या आपको इस बात से कोई दिक्कत है? नहीं, हमें इस बात से कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो, इनके बीच की डिस्टेंस, अब क्योंकि मैं डेरिवेशन करने वाला हूं इसलिए मान ले रहा हूं कितनी, टू एल। मैंने आपको अभी बताया था लेक्चर की शुरुआत में कि जहां मुझे डेरिवेशन करना होगा वहां पर मैं लेंथ क्या मान लूंगा, टू एल मान लूंगा। कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अरे यार, अगर आपको कंसेप्ट क्लियर है और अगर आपसे कोई पूछ ले कि बताओ इसका dipole moment का मैग्नीट्यूड कितना होगा, बताओ, तो आप बोलोगे dipole moment का मैग्नीट्यूड जो होने वाला है वो होगा Q into twice of L. कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है ना, चार्ज का मैग्नीट्यूड और उनके बीच की डिस्टेंस। अब वो टू एल हो, थ्री एल हो, फोर एल हो, भाड़ में जाए, हमको उससे मतलब नहीं है। अरे कसम से, हाँ सर कसम से, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो मैं आपसे क्या बोल रहा हूं, हमें अलोंग दी एक्सिस चाहिए चीजें। क्या चाहिए हमें? अलोंग दी एक्सिस चाहिए। ओके, क्या एक्सिस इसी को बोलते हैं? क्या एक्सिस इसी को बोल सकते हैं? हाँ सर, अलोंग दी एक्सिस चाहिए हमें। अच्छा ठीक है, मैंने एक पॉइंट कंसिडर किया अलोंग दी एक्सिस, ठीक है ना। मैंने एक पॉइंट कंसिडर किया, मान लीजिए ये पॉइंट है, ये पॉइंट पी है, ठीक है ना, या ये क्या है, along the axis of dipole है, ठीक है। वैसे ही मैंने एक पॉइंट और कंसिडर किया, सेंटर पॉइंट, इन दोनों के बीच का सेंटर पॉइंट, माने कि ये लेंथ कितनी हो गई, यानी कि ये लेंथ हो गई एल, ये लेंथ भी कितनी हो गई एल। क्या ये बात आपको समझ में आई? सर हमने ये क्यों माना है अभी आपको पता चलेगा। मैंने आपको क्या बोला था कि डेरिवेशन के टाइम हम ये लेंथ डबल ले लेंगे, क्योंकि जब आधी करने की ज़रूरत हमें पड़ी तो हमने एल एल कर लिया ना। अगर हम इसको एल मान लेते तो फिर आधा L by two L by two होता, वो अच्छा नहीं लगता, मज़ा नहीं आता डेरिवेशन करने में, by two by two by two by two आता रहता, मज़ा नहीं आता, ठीक है ना। चलो अब एक बात ईमानदारी से मुझे बताना, क्या कि इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर इन चार्जेस के कारण, ये नेगेटिव चार्ज है ये पॉजिटिव चार्ज है, इनके कारण कुछ ना कुछ फील्ड इस पॉइंट पर फील होगी कि नहीं होगी? हाँ सर होगी। अच्छा, मैंने बोला कि सी से इस पॉइंट पी की जो दूरी है, सी से इस पॉइंट पी की जो दूरी है, दूरी सही जाए ना, अरे हो जा सही हो जा, हाँ चलो। तो मैं बोल रहा हूँ इस पी पॉइंट की जो दूरी है वो मैंने मान ली कितनी है, एक्स है। क्या आपको इस बात से कोई दिक्कत होगी मुझसे? नहीं सर। कितनी दूरी है भाई? एक्स दूरी है। अभी आपने मुझसे एक बात बोली कि सर मुझे ऐसा लगता है कि इस पी पॉइंट पर इस चार्ज के कारण भी एक फील्ड प्रोड्यूस होगी, इस का, इस चार्ज के कारण भी एक फील्ड प्रोड्यूस होगी, होगी ये टेस्ट चार्ज नहीं है। ओके, तो इस पॉइंट पर इस चार्ज के कारण जो फील्ड प्रोड्यूस होगी क्या वो बाहर की तरफ होगी? हाँ सर। क्यों? क्योंकि पॉजिटिव चार्ज के कारण प्रोड्यूस की गई जो फील्ड होती है वो अवे फ्रॉम द चार्ज होती है। हाँ ठीक है सर, तो ये हो गया कितना, E by the positive charge बाहर की तरफ, ठीक है ना, ओके। और नेगेटिव चार्ज के कारण क्या अंदर की तरफ फील्ड प्रोड्यूस होगी? हाँ सर बिल्कुल सही कह रहे हैं। क्यों? क्योंकि नेगेटिव चार्ज के कारण जो फील्ड होती है वो टुवर्ड्स दी चार्ज आती है, रेडियली इनवर्ड आती है। तो लो भैया इनवर्ड आ गई। अब मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, यह है पी पॉइंट आपका, यह है आपका पी पॉइंट। इस पी पॉइंट पर एक तो बाहर की तरफ फील्ड आ रही है due to the positive charge और एक अंदर की तरफ फील्ड आ रही है due to the negative charge. एक अंदर की तरफ फील्ड आ रही है due to the negative charge. मानते हो या नहीं मानते? हाँ सर मानते हैं। मुझे एक बात बता दो, इन दोनों में से बड़ी फील्ड कौन सी होगी? इन दोनों में से बड़ी फील्ड कौन सी होगी? सर मुझे ऐसा लगता है कि ये वाला जो चार्ज है ना ये ज्यादा पास है इस पी पॉइंट के, तो इसके कारण जो फील्ड बनेगी वो बड़ी होगी। ओके ओके ओके, बहुत ही शानदार पकड़ा आपने, बहुत ही शानदार, जिसने भी ये बात सोची होगी बहुत बढ़िया। अच्छा ये जो चीज मैं आपको करा रहा हूं ना ये बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना, ये बोर्ड एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। किसके लिए इंपॉर्टेंट है? ये बोर्ड एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है डेरिवेशन। जो NEET के लिए इंपॉर्टेंट होगा अभी जाकर आपको बता दूंगा कि ये फॉर्मूला, ये केस याद रखो, बस इसी क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे। अच्छा चलो, ये चीज मैंने आपको बता दी। अब मैंने आपसे एक चीज पूछी थी कि कौन सी फील्ड बड़ी होगी, तो आपने बता दिया कि ये वाली फील्ड पॉजिटिव चार्ज के कारण बनाई गई जो फील्ड होगी वो बड़ी होगी। क्यों? क्योंकि ये डिस्टेंस बहुत छोटा है, ये वाला जो पी पॉइंट है इसके पास है, इसलिए इसकी फील्ड ज्यादा प्रोड्यूस होगी, इधर पे ज्यादा फील होगी, इसकी कम फील होगी। ओके ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं। तो हम ये बोल सकते हैं कि पी पॉइंट पर जो नेट electric field आने वाली है, पी पॉइंट पर जो नेट electric field आने वाली है, क्या वो, क्या वो इसी डायरेक्शन में होगी? मुझे बताओ। हाँ सर, क्यों? क्योंकि ये बड़ी है, ये छोटी है, तो नेट फील्ड इंटेंसिटी जब आप निकालोगे तो वो इसी डायरेक्शन में होने वाली है। एक नंबर, एक नंबर बात, एक नंबर बात, बस इतना ही आपको समझना था। तो net electric field at point P is nothing but electric field due to the positive charge minus electric field due to the negative charge. ये माइनस मैंने क्यों लगाया है? क्योंकि फील्ड की डायरेक्शन मैंने अपोजिट ले ली है। क्लियर? ओके चलो अब मुझे एक बात बताओ, इस पॉजिटिव चार्ज के कारण इस पी पॉइंट पर कितनी फील्ड बनेगी? तो इसका आपको फॉर्मूला बहुत अच्छे से पता है, पॉइंट चार्ज है तो के क्यू इंटू डिस्टेंस का स्क्वायर, के क्यू इंटू इस डिस्टेंस का स्क्वायर। ये डिस्टेंस कितनी होगी कोई बता सकता है मुझे? ये डिस्टेंस कितनी होगी कोई मुझे बता सकता है? देखो ये डिस्टेंस है एक्स, अरे डिस्टेंस कितनी है एक्स माइनस एल, X minus L, तो ये डिस्टेंस कितनी हो गई, x minus L, x minus L, ठीक है। तो यहाँ पर आप बोलोगे x माइनस एल का होल स्क्वायर, ठीक, माइनस नेगेटिव चार्ज के कारण वहाँ फील्ड कितनी बनेगी पी पॉइंट पर, तो लो भैया के क्यू, अब यहाँ माइनस क्यू मत रख देना, माइनस क्यू मत रख देना, हम भैया नेगेटिव चार्ज मान चुके हैं पहले ही और उसके कारण जो फील्ड बनेगी उसकी डायरेक्शन उल्टी कर चुके हैं, तो अब यहाँ माइनस मत लगा देना, गलत हो जाएगा। तो के क्यू अपॉन, अब ये डिस्टेंस बताओ यहाँ से कितना होगा इस पी पॉइंट का, तो ये तो है two L, two L plus, नहीं नहीं हमको लेना है सेंटर पॉइंट से डिस्टेंस, सॉरी ये बात मैं आपको बताना भूल गया क्या शायद, कि मुझे जो डिस्टेंस लेनी है वो मुझे कहाँ से लेनी है, सेंटर से लेनी है। देखो मैंने सेंटर से ही ली है, ओके सर पक्का, हाँ सर पक्का। चलो तो अब मुझे बताओ, ध्यान से सुनना, इस माइनस क्यू पॉइंट की जो डिस्टेंस है पी से वो कितनी होगी, एक्स प्लस एल होगी, x plus L, x plus L, हाँ सर चलो वेरी गुड। तो ये हो गया एक्स प्लस एल का होल स्क्वायर, ठीक है ना। सिंप्लीफाई कर ले, बाहर निकाल लो सबसे पहले तो के क्यू, अंदर क्या बचा one upon x minus L का whole square plus sorry minus one upon x plus L का होल स्क्वायर का होल स्क्वायर। चलिए आगे बढ़ते हैं, आओ डेरिवेशन आगे ले चलते हैं। तो net electric field intensity at point P कितनी निकल कर आएगी, के क्यू तो हमने बाहर निकाल लिया, अंदर क्या बचेगा, x प्लस एल का whole square minus x minus L का होल स्क्वायर, ठीक है। तो x प्लस एल का whole square minus x minus L का whole square divided by x minus L का स्क्वायर, x माइनस एल का स्क्वायर और x प्लस एल का स्क्वायर। क्लियर? चलो आओ इसको सिंप्लीफाई करते हैं। के क्यू ब्रैकेट के अंदर इसको खोला तो a square plus b square plus two a b minus अंदर a square plus b square minus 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 ये हो जाएगा minus two a b plus two a b. है सही है कि नहीं है, सही है कि नहीं है? हाँ सर, ये हो जाएगा माई ए माइनस ए का स्क्वायर, ठीक है, माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है, minus minus plus two a b, तो ये हो जाएगा टू एक्स एल, ठीक है ना। चलो सही किया है, मुझे लगा कट तो नहीं रहा कुछ। चलो नीचे ये क्या हो जाएगा a minus b a plus b, तो हम इसको बोल सकते हैं a square minus b square. अगर आपको ये लग रहा है कि ये कैसे हो गया तो मैं आपको बता देता हूं कि कैसे हो गया है। इसको मैं क्या बोल सकता हूं, x minus L into x plus L का होल स्क्वायर बोल सकता हूं कि नहीं, बताओ मुझे, बोल सकता हूं कि नहीं बोल सकता? बिल्कुल बोल सकता हूं sir. A plus a plus b a minus b क्या होता है, a square minus b square, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो ये हो गया के क्यू अंदर ब्रैकेट के, ये गया इससे, ये गया इससे, कितना हो जाएगा four x L, four x L divided by a square minus b square का होल स्क्वायर। एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर।
<coughs> K Q into four times of X L upon X square minus L square की पावर टू। मैंने आपको बता दिया कि ये कैसे बना है ये। अच्छा, आगे बढ़ते हैं, डेरिवेशन को बढ़ाते हैं। कॉपी किया, कॉपी हो गया, काम की चीज रखेंगे, बाकी चीजें हटा देंगे। काम की चीज रखेंगे, बाकी चीज हटा देंगे। चलो, ये काम की चीज थी, इसको हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो क्या हुआ भैया, जो नेट फील्ड इंटेंसिटी आ रही है due to the dipole at point P, वो कितनी आ रही है, K into Q into four times of X L divided by X square minus L square की पावर टू। सही लिखा? बिल्कुल सही लिखा। अच्छा, अब एक चीज समझने की कोशिश कीजिएगा, वो क्या है देखो। हम्म, हाँ, मुझे ना एक बहुत सही चीज दिख रही है, क्या देखना, मैं तोड़ मरोड़ के लिख रहा हूं, two K Q, two K Q X, या मैं लिख देता हूं इसको twice of L into X. क्या मैं इसको ऐसे तोड़ के लिख सकता हूं? हाँ sir, twice of K Q, two two ज़ा फोर हो जाएगा, फोर के क्यू एल एक्स हो जाएगा, फोर के क्यू एल एक्स हो जाएगा। ठीक है, सही लिखा है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। Divided by X square minus L square की पावर टू। अच्छा, ये चीज क्या है, मुझे एक बात बताइए, ये चीज क्या है? What is this, what is this behaviour Pooja, what is this, what is this, बताओ मुझे क्या है। Q इंटू टू एल, ये क्या है मुझे बताओ। Q इंटू टू एल ये क्या है मुझे बताओ। अरे यार, अभी तो आपने देखा था ना कि dipole moment जो है उसका मैग्नीट्यूड अगर आप निकालने जाओगे तो चार्ज का magnitude into distance between them, तो डिस्टेंस कितनी है, ट्वाइस ऑफ एल। तो this is the magnitude of dipole moment. तो आप इसको सीधे सीधे पी लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं सर। तो ये क्या है, ये और कुछ नहीं, ये पी है। अच्छा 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 अच्छा, तो नेट फील्ड इंटेंसिटी जो आ रही है पी पॉइंट पर वो कितनी आ रही है, two times of K into P into X divided by X square minus L square की पावर टू। एक नंबर फॉर्मूला जो आपके बोर्ड एग्जाम में आपके बहुत काम आएगा, जो आपके बोर्ड एग्जाम में बहुत काम आएगा। तो सर इतनी जो आपने हमसे मेहनत कराई, क्या ये NEET में काम नहीं आएगी? अरे आएगी आएगी आएगी, लेकिन NEET में इसका एक स्पेशल केस काम में आएगा। अच्छा ठीक है, तो चलिए उस स्पेशल केस की बात करते हैं। आइए, अब हम आ गए हैं NEET की बात करने। अब हम आ गए हैं किसकी बात करने, NEET की बात करने। आओ, NEET में क्या पूछा जाता है देखो, NEET को बहुत पसंद है स्पेशल केस बनाना। डेरिवेशन डेरिवेशन छोड़ो, स्पेशल केस में आओ। स्पेशल केस क्या है? स्पेशल केस ये है कि अगर वो बोलता है कि एक शॉर्ट डायपोल है, है ना, NEET में वो आपसे बात करेगा किसकी, शॉर्ट डायपोल की। किसकी बात करेगा? शॉर्ट डायपोल की। तो आपको उससे डिकोड करना पड़ेगा कि वो ये बोल रहा है कि जो x है वो बहुत बड़ा है एज कंपेयर टू L।
as compare to L. अरे समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, ऐसा वो बोलना चाह रहा है कि जो x है ना वो L से बहुत ज्यादा बड़ा है, टू एल से भी बहुत ज्यादा बड़ा है। अरे सिंपल सी बात है कि शॉर्ट डायपोल का मतलब यह है कि डायपोल के बीच की जो डिस्टेंस है ना बाबा, वो इस x के सामने छोटी है, बस। शॉर्ट डायपोल का मतलब यह है कि जो x है ना भैया, x के सामने जो डायपोल के बीच की जो डिस्टेंस है वो बहुत क्या है, छोटी है। अच्छा, तो इसका जैसे ही आपने इसको क्रैक किया, इसका मतलब आपने निकाला, तो आप ये बोलोगे कि ये फॉर्मूला बदलेगा और ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, net field intensity due to the dipole at point P. ये जो पॉइंट P है ये अलोंग दी एक्सिस है, अलोंग दी एक्सिस है, ये बात याद रखिएगा, अलोंग दी एक्सिस है, ठीक है। क्या हो जाएगी वो, वो हो जाएगी two times of K into P into X divided by, अब क्योंकि L की वैल्यू बहुत छोटी हो चुकी है तो L का स्क्वायर भी क्या हो जाएगा, बहुत छोटा हो जाएगा, तो उसको हम क्या कर देंगे, निग्लेक्ट कर देंगे। अरे समझ आ रहा है कि नहीं? जब भी कोई वैल्यू बहुत छोटी होती है उसका स्क्वायर और ज्यादा छोटा हो जाता है। तो आपने पहले ही बोल दिया कि x की वैल्यू L के सामने बहुत बड़ी है, तो L का स्क्वायर वैसे ही छोटा हो जाएगा, L तो छोटा है ही, L का स्क्वायर और ज्यादा छोटा हो जाएगा, ठीक है। अगर L बहुत छोटा है और L का स्क्वायर बहुत छोटा है तो आप L के स्क्वायर को क्या कर दोगे, निगलेक्ट कर दोगे, निगलेक्ट कर दोगे, तो x स्क्वायर की पावर टू आ जाएगी, यानी x की पावर फोर हो जाएगी, ठीक है ना। x की पावर फोर अगर हुई तो आप इसको काटोगे, इसकी पावर वन कर दोगे, तो कितना हो जाएगा बताओ मुझे, x की पावर कितनी हो जाएगी, हैं गलत किया ना, हाँ सर। इसको क्या करना है <laughs> इसको x की पावर फोर कर दो, twice of K P X upon X की पावर फोर कर दो, ठीक है ना। फिर काट दो इसको, तो ये क्या हो गया, x की पावर थ्री। तो कुल मिलाकर सौ बात की एक बात, जो आपके पास फॉर्मूला आ रहा है इंपॉर्टेंट NEET के लिए, वो क्या है, along the axis, along the axis वो क्या आ रहा है, वो आ रहा है twice of K P upon X का cube, twice of K P upon X का क्यूब। क्या ये बात आपको समझ में आई सर? बहुत अच्छे समझ में आई। और यही वो फॉर्मूला है जो आपको NEET में बहुत ज्यादा काम आएगा। NEET में उचक उचक के फुदक फुदक के क्वेश्चन इसी पर बनाता जाएगा, ठीक है ना, पक्का। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि electric field intensity due to an electric dipole along the axis क्या होगा, वो होगा two K P upon X cube. क्या होगा, two K P upon X cube. चलो और बात करते हैं इसके बारे में, जरा फिर से मुझे कॉपी करने दो। अब मैं सारी चीजें हटाता हूं, देखो काम की चीजें रखेंगे, बेकाम की चीजें हटाएँगे, क्योंकि हमको वो पिछली स्लाइड में मिल जाएँगी, है ना, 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 है ना। चलिए चलो अब एक चीज देखिए ध्यान से, ध्यान से देखिएगा। मैं अगर आपसे बोलता हूं कि मुझे dipole moment की डायरेक्शन बताओ तो आप बता पाओगे? Sir this is the direction of dipole moment, this is the direction of dipole moment. कौन से कलर से बना दूं? रेड से बना दूं, रेड से, रेड से, रेड से, रेड से, रेड से, रेड से बना देता हूं। This is the direction of dipole moment, this is direction of dipole moment, ठीक है ना। और जब आपने पी पॉइंट कंसिडर किया था, जो ये पी पॉइंट था, पी पॉइंट पर, अच्छा पी आप उससे कंफ्यूज मत हो जाना पी से, अरे पी एक पॉइंट है और पी वेक्टर क्या है, dipole moment की डायरेक्शन है। तो पी पॉइंट पर आपने बोला था जो नेट फील्ड इंटेंसिटी आएगी उसकी डायरेक्शन कहाँ होने वाली है, इधर ही होने वाली है। तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि electric field, जो net net electric field intensity आ रही है ड्यू टू द डायपोल, उसकी जो डायरेक्शन है क्या वो dipole moment की डायरेक्शन के बरा के, की जैसी ही है? हाँ सर, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है ना। तो यहां पर हम लिखेंगे direction of, direction of E net is same as that of, is same as that of, that of direction of, direction of dipole moment। खत्म बात। बस ये इंपॉर्टेंट चीज थी जो आपको समझने की जरूरत थी और आपने इसको एक बार में समझ लिया है। इसलिए अगर मैं इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहूं तो लिख सकता हूं E vector net along the axis, along the axis, along the axis is nothing but twice of K P vector, है ना। जो डायरेक्शन पी वेक्टर की है वही डायरेक्शन फील्ड इंटेंसिटी की भी है, टू के पी अपॉन एक्स का cube. Clear? Okay sir, very good, very good. ये आपने फॉर्मूला कब लगाया है? ये फॉर्मूला आपने तब लगाया है जब एक्स की वैल्यू एल से बहुत बड़ी है। क्लियर? क्या आपको सारे फॉर्मूले, डेरिवेशन ये सब समझ में आ गए? हाँ सर। अब मैं आपको ये बात चीज क्लियर कर रहा हूं, बातचीत ये वाली, कि यहां पर जो चीजें मैंने लिख कर दी हैं आपको, ये सब NEET में इंपॉर्टेंट है। ये सारे के सारे जो डेटाज मैंने आपको दिए हैं ये सब NEET में इंपॉर्टेंट है। इसके पहले जो आप चीज कर रहे थे यहां तक, वो सब किसके लिए इंपॉर्टेंट है? बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है भाई? नेक्स्ट है electric field intensity due to an electric dipole at a point on the equatorial line. चलिए इक्वेटोरियल लाइन, पेन थोड़ा सा मोटा किया जाएगा, चलो है ना। चलिए इक्वेटोरियल लाइन इस साइड बनाता हूं मैं। अच्छा एक इंपॉर्टेंट चीज मेरे दिमाग में आ गई, देखिए अलोंग दी एक्सिस मैंने आपको बता दिया है ना। अगर आपसे कोई ऐसा पूछ ले, समझना मेरी बात, अगर आपसे ऐसा कोई पूछ ले कि यार सुनो ये चार्ज है, ठीक, ये पॉजिटिव चार्ज, ठीक ठीक सर। आपसे कोई बोले कि पॉइंट पी यहाँ पर है, है ना, पॉइंट पी यहाँ पर है, तो बताओ पॉइंट पी पर net field intensity due to the dipole क्या होगी, बता सकते हो क्या? तो पता है बच्चे गलती क्या कर देते हैं, बच्चे लिख देते हैं minus two times of K P upon minus two times of K P upon X cube, है ना। यहाँ से डिस्टेंस नाप ली भैया एक्स, जो भी डिस्टेंस यहाँ से थी वो आपने नाप ली, है ना। अच्छा ध्यान से देखिएगा, ये फॉर्मूला आपको मैंने लिखवाया two K P upon X cube, ठीक है ना। यहाँ पर मैंने एक चीज आपको साफ साफ बता दी कि direction of net field intensity due to the dipole is same as that of the direction of dipole moment, ठीक है। मुझे यहाँ पर बताओ डायपोल की डायरेक्शन क्या होगी, dipole moment की डायरेक्शन क्या होगी? माइनस चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ, ये होगी dipole moment की डायरेक्शन। तो फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन कहाँ होगी? फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन भी यही होने वाली है, है ना। एक्स ये हो गया अपोजिट डायरेक्शन में, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप माइनस साइन लगा दो, ये गलत हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। अगर आपसे कोई पूछे कि पी पॉइंट पर नेट फील्ड इंटेंसिटी बता दो ड्यू टू द डायपोल, तो आप लिखोगे सीधे सीधे two times of K P upon X cube, क्योंकि यहाँ पर भी फील्ड इंटेंसिटी की जो डायरेक्शन है वो यही है जो कि dipole moment की डायरेक्शन के बराबर ही है, कि जैसी ही है, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लीज इसको याद रखना, याद रखना, याद रखो। माइनस लगा देना आगे, माइनस मत लगा देना, गया नहीं तो सब कुछ। चलो आगे बढ़ते हैं। तो मैं बात कर रहा था electric field intensity due to an electric dipole at a point on the equatorial line. Equatorial line, चलो इक्वेटोरियल लाइन मुझे चाहिए है एक नेगेटिव चार्ज जो कि है ये माइनस, और एक चाहिए है मुझे पॉजिटिव चार्ज जो कि ये। इसके बीच में मैं एक लाइन बना देता हूँ, डॉटेड लाइन ये बना दी, ठीक है। क्या आपको इस बात से कोई दिक्कत है मुझसे? नहीं सर, कोई भी दिक्कत नहीं है। नहीं सर, कोई भी दिक्कत नहीं है। नहीं सर, नहीं है। चलिए वेरी गुड। सेम वही चीज़ यहाँ पर मैंने एक पॉइंट सेंटर में ले लिया है। टोटल डिस्टेंस मैं कितनी नाप लूँ, क्योंकि आपने बोला है डेरिवेशन में टू एल लेने का है, तो टू एल लेने का है, मैंने ये टू एल नाप ली। तो अगर ये टू एल है तो फिर ये कितनी हुई, this is L, this is L, so this is also L, ठीक। इक्वेटोरियल लाइन कौन सी लाइन होती है? इक्वेटोरियल लाइन ये लाइन होती है जो कि एक्सिस के परपेंडिकुलर होती है, जो कि एक्सिस के क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। क्या ये बात आपको समझ में आई? हाँ सर समझ में आ गई, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मैंने ज़्यादा ऊपर बना दी है, कोई बात नहीं। चलो, this is your equatorial line, this is your equatorial line, this is the equatorial line. कैसे लिख दूँ, कैसे लिख दूँ, कैसे लिख दूँ, this is the equatorial line, अलग से लिख दूंगा, हटा दो, नहीं तो हमारा डायग्राम खराब हो जाएगा, रहने दो, अभी इसको ऐसे रहने देते हैं, या समझ जाना आप कि this is, this is the equatorial line, ठीक। ये है पॉइंट पी जिस पर मुझे क्या निकालना है, net field intensity due to the dipole, this is the point P. अच्छा मुझे बात बताओ, एक बात बताओ, प्यारी सी बात, छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी आई कोई परी, इस पॉइंट के, इस चार्ज के कारण, पॉजिटिव चार्ज के कारण यहाँ पर क्या फील्ड इंटेंसिटी आएगी, उसकी डायरेक्शन क्या होगी? डायरेक्शन तो ये होने वाली है सर। अच्छा, डायरेक्शन ये होने वाली है, ठीक है। और इस चार्ज के कारण इस पॉइंट पर जो फील्ड इंटेंसिटी आएगी उसकी डायरेक्शन क्या होगी सर? उसकी डायरेक्शन होने वाली है ये, उसकी डायरेक्शन होने वाली है ये। पक्का? हाँ सर पक्का, हंड्रेड परसेंट। जी सर हंड्रेड परसेंट। अच्छा चलो वेरी गुड, ये बात आपने एकदम सही कही। <clears throat> बात करते हैं आगे। अच्छा ध्यान से सुनना, मैं जो बोलने वाला हूँ इसको ना मैं थोड़ा बराबर कर देता हूँ, थोड़ा पीछे करके, ताकि हमारा जो, हाँ ये एकदम सही है, परफेक्ट परफेक्ट। और इसको मैं थोड़ा पीछे खींच लेता हूँ। आ जाओ बेटा, अरे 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 तुम पीछे इधर आना चाहिए, इधर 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 बढ़ेगा नहीं क्या ये? हाँ सही है, सही नहीं यार सर टेढ़ा बन गया यार। अरे यार तुम लोग यार बहुत ज़्यादा डिमांडिंग हो। चलो डायग्राम अच्छा बनना चाहिए भाई, मुझे अपने नोट्स बहुत अच्छे पसंद है कि मेरे नोट्स अच्छे ही बनने चाहिए, है ना, ओंगे पोंगे नोट्स नहीं मैं नहीं देता। चलो इसलिए आप मेरा थोड़ा सपोर्ट करिए इस बात पे कि ठीक है सर आप अपने नोट्स हमें अच्छे बना कर दीजिए। चलो बहुत बढ़िया, एक नंबर, एक एक नंबर शानदार जबरदस्त जिंदाबाद। ये एंगल थीटा, ये एंगल थीटा। डायरेक्शन आपको पता चल गई कि अगर इस नेगेटिव चार्ज के कारण देखूंगा तो टुवर्ड्स द चार्ज आएगी फील्ड इंटेंसिटी, इस पॉजिटिव चार्ज के कारण देखूंगा तो अवे फ्रॉम दी चार्ज आएगी फील्ड इंटेंसिटी इस पॉइंट पी पर। ओके, इसकी वैल्यू कितनी होगी क्या आप बता सकते हो सर? बता सकते हैं, अगर आप डिस्टेंसेस बता दो। अगर ये डिस्टेंस एक्स है तो बताओ ये कितना होगा, अगर ये डिस्टेंस एक्स है तो बताओ ये कितना होगा। ये होगा sir under root L square plus x square, ये भी उतना ही होगा sir under root L square plus x square. ठीक है, ये डिस्टेंस आपको पता चल गई। अच्छा मैं अगर आपसे पूछूं कि यार यहाँ पर जो फील्ड इंटेंसिटी है वो कितनी है बता सकते हो क्या? जितनी हो यहाँ होगी उतनी ही यहाँ पर भी होने वाली है। अरे भाई ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बराबर है ना, चार्ज का मैग्नीट्यूड भी बराबर है, तो जितनी फील्ड इंटेंसिटी यहाँ होगी उतनी ही फील्ड इंटेंसिटी यहाँ होगी। डायरेक्शन अलग अलग है बट मैग्नीट्यूड क्या है, बराबर है। तो ई की वैल्यू कितनी आएगी? ई की वैल्यू आने वाली है के इंटू क्यू अपॉन ये डिस्टेंस का स्क्वायर, यानी कि under root L square plus x square का होल स्क्वायर। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि के इंटू क्यू अपॉन ये कितना हुआ, L square plus x square, L square plus x square. बात समझ में आ गई? हाँ सर समझ आ गई। इसको डाल दूं सोन पापड़ी के डब्बे में, इसको सोन पापड़ी के डब्बे में डाल दूं? बिल्कुल डाल दूं सर। लो ये आ गई आपकी फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू। अब देखो इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड बराबर है, है ना, डायरेक्शन बस क्या है, अलग अलग है। ओके, इस पॉइंट को मैं उठाकर यहां लेकर आता हूं साइड में और जरा इसको जज करते हैं, थोड़ा पढ़ते हैं, समझते हैं, ठीक है ना। इस पर फील्ड इंटेंसिटी यहां गई ई और इस पर फील्ड इंटेंसिटी गई यहां पर ई। अगर ये थीटा है, अगर ये थीटा है, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, मानते हो कि नहीं मानते? हाँ सर बिल्कुल मानते हैं। अच्छा तो इस ई का एक कंपोनेंट इधर आएगा, हाँ कि ना? इस ई का एक कंपोनेंट इधर आने वाला है, मानते हो कि नहीं मानते? हाँ सर मानते हैं। कितना होगा वो? ई कॉस थीटा। पक्का? जी सर पक्का, हंड्रेड परसेंट। हाँ सर हंड्रेड परसेंट। अच्छा अगर ये थीटा है, ध्यान से सुनना, ये थीटा है, ये थीटा है, ठीक है ना, तो ये एक कंपोनेंट ई कॉस थीटा, एक कंपोनेंट ई साइन थीटा। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर समझ रहे हैं। देखो ध्यान से सुनना, ओहो सीधी लाइन नहीं बनती, ठीक है। तो आपने बोला कि ये एंगल है थीटा, तो अगर ये ई है तो ये हो जाएगा ई कॉस थीटा, ठीक सर, और एक कंपोनेंट इसका नीचे बनेगा ई साइन थीटा, ठीक, पक्की बात? हाँ सर पक्की बात। अच्छा अगर ये थीटा है तो ये कितना होगा? यार ये थीटा ये थीटा मिलके टू थीटा एंगल बनाएंगे कि नहीं बनाएंगे? तो ये थीटा है तो ये भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, पक्का। तो इसका भी एक कंपोनेंट ही आएगा, एक कंपोनेंट ऊपर जाएगा। चलो तो एक ई कॉस थीटा और इधर आना है, ई कॉस थीटा, और इसका एक कंपोनेंट ऊपर जाना है ई साइन थीटा। मानते हो या नहीं मानते? बिल्कुल मानते हैं सर। ये एंगल भी कितना है, थीटा है। तो मैंने कॉमन सेंस का यूज कर लिया और मैंने बोला कि यार ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, क्योंकि ई ई क्या है बराबर है, एंगल भी क्या है बराबर है, तो ये क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। मतलब कि पी पॉइंट पर, इसका मतलब ये है कि पी पॉइंट पर जो नेट फील्ड इंटेंसिटी आ रही है वो क्यों आएगी, वो आएगी twice of E cos theta के कारण, twice of E cos theta के कारण। अरे ई कॉस थीटा और ई कॉस थीटा क्या कर जाएंगे, जुड़ जाएंगे। हाँ एक नंबर बात, ठीक है। क्या आपको ई की वैल्यू पता है? अरे सर बिल्कुल पता है, K into Q upon L square plus X square, ठीक है। क्या आपको कॉस थीटा की वैल्यू पता है? क्या आपको कॉस थीटा की वैल्यू पता है? अरे cos theta is base upon hypotenuse, ये थीटा लिया आपने, बेस कितना है एल, हाइपोटेनियस ये है, ठीक है। तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, base upon hypotenuse L square plus X square की power one by two, L square plus X square की पावर वन बाई टू। मानते हो या नहीं मानते? हाँ सर मानते हैं। अरे रूट को मैंने वन बाई टू लगाकर लिख दिया है, ओके सर ठीक है ना, चिढ़ क्यों रहे हैं sir. K into Q into twice of L, मैं इस तरीके से लिख सकता हूं इसको, हाँ sir, divide by L square plus X square की पावर थ्री बाई टू हो गया क्या, one plus one by two is three by two. अच्छा अब मुझे बताओ ये क्या है, अब मुझे बताओ ये क्या है, what is this, what is this, this is the dipole moment. अरे this is the dipole moment. मुझे बताओ यहां आपको dipole moment की डायरेक्शन कहां दिखेगी, बताओ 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 बताओ, यहां आपको dipole moment की डायरेक्शन कहां दिख रही है? देखो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाती है, this is the dipole moment की direction, this is the dipole moment की डायरेक्शन। वेरी गुड, हाँ सर। अच्छा नेट electric field आपको कहां मिली है? नेट electric field मुझे इस डायरेक्शन में मिली है, देखो ना, twice of E cos theta. नहीं नहीं, अरे यार वो देखो ना बाबा उधर twice of E cos theta, यहां पर मिलेगी मुझे नेट electric field की डायरेक्शन जो कि कितनी है, twice of E cos theta. This is what, this is E net.
थोड़ा इसको पतला करके लिख देता हूं यार, थोड़ा इसको पतला करके लिख देता हूं, है ना। This is the direction of E net, और वो कितनी है, twice of E cos theta, है ना। मतलब dipole moment की डायरेक्शन ये है और नेट electric field जो आ रही है, नेट electric field intensity आ रही है जो ड्यू टू द dipole, उसकी डायरेक्शन ये है। समझे कि नहीं समझे? हाँ जी सर समझ गए, हाँ जी सर समझ गए, समझ गए, समझ गए। ओके, तो मैं इसको लिख सकता हूँ K into P upon L square plus X square की power three by two. This is the net field intensity, this is the net field intensity at point P. ये है आपके बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट, ये है आपके बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट। क्लियर है? Okay sir, okay sir, okay okay. अभी यहां पर मुझे वेक्टर साइन नहीं लगाना चाहिए क्योंकि हमें उसको समझना है अभी, ठीक है ना। तो आप मैग्नीट्यूड वाइज बोल सकते हो E net at point P is nothing but K P upon L square plus X square की पावर थ्री बाई टू। अच्छा, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड। अगर हम वेक्टर की बात करें, किसकी बात करें? वेक्टर फॉर्म की बात करें, यानी कि डायरेक्शन की बात करें, किसकी बात करें? डायरेक्शन की बात करें, तो उस हिसाब से आप ये बोल सकते हो, देखो ध्यान से सुनना, net field intensity at point P, है ना, is nothing but K into P vector upon L square plus X square की पावर थ्री बाई टू। मुझे बस एक चीज बता दो कि क्या dipole moment की डायरेक्शन में ही net field intensity due to the dipole की डायरेक्शन है? dipole moment की डायरेक्शन ये है, नेट फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन वो है। देखो अपोजिट है, अरे अपोजिट है कि नहीं है? बिल्कुल है। तो आपको यहां पर क्या लगाना पड़ेगा? यहां पर आपको एक माइनस साइन लगाना पड़ेगा, यहां पर आपको एक माइनस साइन लगाना पड़ेगा। क्लियर है? वेक्टर फॉर्म में इस चीज को रिप्रेजेंट करने के लिए। बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो ये किस लिए इंपॉर्टेंट है भाई? ये फिर अगेन बोर्ड्स के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। NEET पे जो क्वेश्चन बनेगा वो स्पेशल केस से बनेगा। NEET पे जो क्वेश्चन बनेगा वो कैसे बनेगा? वो स्पेशल केस पे बनेगा। और स्पेशल केस क्या है कि जब भी आपको NEET में क्वेश्चन आएगा ना, तो आपको डायपोल दिया रहेगा। अच्छा, डायपोल दिया रहेगा तो आपको क्या मानना है? शॉर्ट डायपोल मानना है। क्या मानना है? शॉर्ट डायपोल मानना है। एक नंबर, बहुत बढ़िया। क्या हम इसे बोल सकते हैं कि this is net field intensity along the equatorial line, along the equatorial line, along the equatorial line. कहा कि नहीं कहा मैंने? हाँ सर बिल्कुल सही कहा। इसको भी आप बोल सकते हो along equatorial line, along the equatorial, equatorial line.
परफेक्ट, एक नंबर, शानदार, बढ़िया। सर ये तो आपने बोर्ड का बता दिया, अब जरा NEET का भी बता दो। तो NEET में कुछ नहीं होगा, फिर वही वो बात बोलेगा कि अब x की वैल्यू क्या है, L से बहुत बड़ी है, है ना। NEET के लिए वो क्या बोलेगा, x की वैल्यू जो है वो L से बहुत ज़्यादा बड़ी है। देखो अभी हम इसके क्वेश्चन भी करेंगे, पहले सारे केसेस देख लें फिर हम क्वेश्चन पे आ जाएंगे, ठीक है ना। हमको अपना मकसद नहीं भूलना है, हमको हमारा मकसद डेफिनेट हो गया है। तुमने वो देखी है, क्या बोलते हैं, गैंग्स ऑफ वासेपुर। अरे यार नहीं नहीं, मत देखना मत देखना मत देखना, नहीं तो बोलोगे सर क्या क्या दिखा देते हो, अभी हमारी इतनी उम्र छोटी है, हमको गुमराह कर रहे हैं सर, हैं खराब खराब पिक्चर, खराब तो नहीं है पिक्चर, लेकिन उस एज ग्रुप के लिए नहीं है जिस एज ग्रुप के अभी आप हो, तो ठीक है, लेकिन जिसको देखना हो देख ले। मैं, मैं नहीं बोल रहा, मैं नहीं बोल रहा, मैं नहीं बोल रहा कुछ, मैं नहीं बोल रहा, नहीं तो मेरे ऊपर नाम आ जाएगा। चलिए अब मैं बात करता हूं कि NEET में अगर क्वेश्चन आएगा तो NEET के लिए हम क्या करने वाले हैं। NEET में हमको ध्यान देना है बस एक चीज पर, शॉर्ट डायपोल पर। अगर कुछ भी नहीं बोला जाएगा, इफ नथिंग इज मेंशन्ड, आप क्या मानोगे, शॉर्ट डायपोल। इसका मतलब क्या है कि x की वैल्यू क्या है, बहुत बड़ी है किससे, L से। तो अगर ऐसा होता है तो फिर नेट फील्ड इंटेंसिटी जो आप निकाल रहे हो किस पॉइंट पर, P पॉइंट पर। P पॉइंट कोई रैंडम पॉइंट है जो मैंने लिया हुआ है, ठीक है ना। उसका फॉर्मूला जो आप लिख रहे हो minus K P vector upon L square plus X square की पावर थ्री बाई टू, उसमें क्या चेंज आएगा, उसमें चेंज आएगा कि आप एल स्क्वायर को क्या मान लोगे, जीरो मान लोगे। एल स्क्वायर को क्या मान लोगे, जीरो मान लोगे। तो फिर नेट फील्ड इंटेंसिटी जो आने वाली है पी पॉइंट पर वो आ जाएगी minus K P vector upon R, X की पावर टू है, थ्री बाई टू है, टू टू कट जाएगा तो कितना आ जाएगा, एक्स की पावर थ्री। बहुत ही शानदार, एक्स की power three. This is the along, along equatorial line, along equatorial line. एक नंबर, शानदार। चलो भाई, तो अब आपके पास दो फॉर्मूले आ चुके हैं, ये NEET के लिए इंपॉर्टेंट है। ये है अलोंग द इक्वेटोरियल लाइन, वो था अलोंग द एक्सिस, वो था अलोंग द एक्सिस। अब आपसे अगर पूछ लेता है, क्या पूछ लेता है, रेशो ऑफ, रेशो ऑफ क्या, axial along the axis, field intensity along the axis and field intensity along the equatorial line, along the equatorial line. तो क्या आप इसका रेशो बता सकते हैं कितना होगा? अरे सर बहुत आराम से बता सकते हैं। ये होगा sir two times of K P upon X cube, two times of K, अरे two times of K P upon X cube into ऊपर चला जाएगा एक्स क्यूब, नीचे कितना आ जाएगा, हाँ के पी, कितना आ जाएगा के पी। क्लियर है? तो यहां से एक्स क्यूब गया, एक्स क्यूब गया, के पी गया, के पी गया, आंसर कितना आ गया टू इज टू वन, कितना आ गया टू इज टू वन। बहुत बढ़िया, क्लियर है? चलिए, ये कब है? When when x is very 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 greater than L, यानी कि इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है short dipole. Assume short dipole when nothing is mentioned, है ना। Assume, assume short dipole when nothing is mentioned, short dipole when nothing is mentioned. चिंता मत करो, अभी क्वेश्चन करेंगे। अभी सिर्फ हम क्या कर रहे हैं, डेरिवेशन देख रहे हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलो, हमने इक्वेटोरियल लाइन का भी क्या कर लिया, पूरा डेरिवेशन देख लिया। ये है आपके बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट। और उसके बाद हमने इसको वेक्टर फॉर्म में भी देख लिया। उसके बाद NEET के लिए क्या इंपॉर्टेंट था वो भी मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद हमने रेशो भी निकाल कर देख लिया है। चलिए आगे बढ़े। अब एक लास्ट केस बचता है जो सबसे इंपॉर्टेंट है NEET के पर्सपेक्टिव से, है ना, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है NEET के पर्सपेक्टिव से, तो इसे भी हम देख लेंगे। अब सबके डेरिवेशन देखे हैं तो इसको क्यों छोड़े भाई, इसके भी देख ही लेते हैं। Electric field intensity due to a short dipole at some general point. अब किसी general point certain distance certain theta पर आपको क्या निकालना पड़ेगा, electric field intensity due to a dipole निकालना पड़ेगा। तो अब यार, अब मुझे नहीं लगता कि अब आपको इस बात में दिक्कत होगी। क्यों? क्योंकि अब आप क्या जानते हो, तरीका जानते हो, है ना। आइए, यह है आपका एक चार्ज, नेगेटिव चार्ज, ठीक, इससे थोड़ी दूरी पर है आपका ये पॉजिटिव चार्ज। क्या ये बात आपको क्लियर है? हाँ सर एकदम क्लियर है। सीधा नहीं है क्या? हम्म? अरे सर चलता है यार, आप इतना वो क्या बोलते हैं एम एफ हुसैन मत बना करो, ठीक है ना। बड़े आए, इतना ही आपको होता ना अभी तो ठीक है। चलो वेरी गुड, आ जाइए भाई। ये हो जाएगा आपका क्या, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब इनके बीच की कोई डिस्टेंस है, क्योंकि डेरिवेशन चल रहा है तो मैं क्या ले लेता हूँ, टू एल ही ले लेता हूँ। मैंने बोला कि जो dipole moment है उसकी डायरेक्शन भी लगे हाथ ले ही लो मुझसे। dipole moment की डायरेक्शन है ये, this is the direction of dipole moment. तो dipole moment की डायरेक्शन से, dipole moment की डायरेक्शन से किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर मैंने बोला एक्स डिस्टेंस पे जाओ और थीटा एंगल पर जाओ तो आपको एक पॉइंट मिलेगा। एक्स डिस्टेंस पर जाओ और थीटा एंगल पर जाओ तो आपको एक पॉइंट मिलेगा, पॉइंट पी, ठीक है ना। इस पॉइंट पी, अरे यार मैंने दो चीज फिक्स कर दी ना, थीटा एंगल, थीटा एंगल और एक्स डिस्टेंस, तो आपको एक पॉइंट मिल जाएगा। यानी कि अगर आपको कोई बोल दे कि 30 डिग्री पर 5 सेंटीमीटर दूर जाओ, तो मैंने यहां से 30 डिग्री लिया, कहां से लिया, अरे कहां से लिया, from the direction of dipole moment. ये जो थीटा मैं ले रहा हूं ये कहां से ले रहा हूं, from the direction of dipole moment, from, from direction of dipole moment, from direction of dipole moment.
from direction of dipole moment, ठीक है ना। ओके, ध्यान से देखेंगे। अब यार मैं क्या करूं, मुझे ना इस पी पॉइंट पर चाहिए है net field intensity due to this dipole. अब मैंने बोला यार ये तो किसी एंगल पर चला गया, मैं क्या करूं? तो मैंने बोला यार मैंने यहाँ रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स पढ़ा हुआ है, रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर पढ़ा हुआ है, और मैंने अभी दो चीजें पढ़ी, एक तो electric field intensity on equatorial line and on the axis of the dipole. ये दो चीजें मैंने पढ़ ली है, वेक्टर मैंने पहले से पढ़ा हुआ है, ठीक। तो मैं क्या करता हूं, इसको दो कंपोनेंट में तोड़ लेता हूं। किसको किसको दो कंपोनेंट में तोड़ लेता हूं? अपने इस dipole moment की, क्योंकि एक वेक्टर क्वांटिटी है। लो भाई इसको तोड़ लिया मैंने, एक मैंने ये कंपोनेंट बनाया, ठीक, जो कि परपेंडिकुलर था इस लाइन पे, है ना, और मैंने एक कंपोनेंट ये बनाया। क्या ये बात आपको समझ में आई? हाँ सर समझ में आई, हंड्रेड परसेंट समझ में आई? हाँ सर हंड्रेड परसेंट समझ में आई, ठीक। इस वेक्टर को मैंने दो कंपोनेंट में तोड़ लिया। अब ये वाला जो कंपोनेंट है इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, ये थीटा है, तो मैं इसको बोलूंगा पी कॉस थीटा, है ना, और ये कौन सा कंपोनेंट हो गया, ये कंपोनेंट हो गया पी साइन थीटा। तो अब मैंने अपने इस वेक्टर को क्या कर दिया है, दो कंपोनेंट में तोड़ दिया है, है ना। तो अब इसका कोई काम नहीं है यहाँ पे, अब इसका कोई काम नहीं, काम नहीं है। अब हमें काम है इसका और इसका, ठीक। एक चीज ध्यान से देखो कि ये जो P पॉइंट है ये P cos थीटा की एक्सिस पे पड़ता है। अरे हाँ कि ना, अरे हाँ कि ना, P point, P point P cos theta की एक्सिस पर है, P cos थीटा के लिए अलोंग दी एक्सिस है, अलोंग दी एक्सिस है, अलोंग दी एक्सिस है, ठीक। ये बात मुझे पकड़ में आ गई। दूसरी बात मैंने ये बोला P पॉइंट के लिए, P point P sine theta के लिए, P point P sine theta के लिए के लिए अलोंग दी इक्वेटोरियल लाइन है, अलोंग दी इक्वेटोरियल लाइन है कि नहीं? हाँ sir, along the equatorial line है। ये दो, ये दो चीजें मेरे पकड़ में आ गई। अच्छा, अब मैं जानता हूं एक चीज बहुत ही प्यारे तरीके से, और वो ये है कि ये जो P cos थीटा है, है तो ये क्या, डायरेक्शन ऑफ dipole moment. अरे भैया कंपोनेंट का हुआ तो क्या हुआ, लेकिन है तो ये dipole moment की डायरेक्शन ही ना। हाँ, dipole moment की डायरेक्शन के अलोंग ही electric field इंटेंसिटी होती है जब आपका point along the axis of dipole moment हो। अरे भैया electric field इंटेंसिटी की direction along the direction of, बताओ dipole moment ही तो होती है। कब? जब आपका जो पॉइंट है जिसपे आप नेट फील्ड इंटेंसिटी निकालना चाहते हो वो कहां आए? अरे नहीं समझ में आया क्या? हाँ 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 हाँ, इधर आ जाओ, इधर आओ, फटाक से आओ, इधर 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 इधर, कहाँ लिखा है? हाँ ये देखो, Direction of E net is same as that of the direction of P vector. आपको अब, अब ये चीज आपने जब देख ली तो आपको याद आ गया होगा और यहां पर आप समझ गए कि यार ये जो P पॉइंट है वो P cos theta के लिए अलोंग द एक्सिस है, है ना। तो मतलब इस पॉइंट पर जो नेट फील्ड इंटेंसिटी आएगी किसके कारण, P cos theta के कारण आएगी। समझ रहे हो कि नहीं? हाँ सर। और वो किस डायरेक्शन में आएगी, P cos theta की डायरेक्शन में ही आएगी, मतलब इस डायरेक्शन में आने वाली है आपकी फील्ड इंटेंसिटी। हाँ कि ना? अच्छा, वो कितनी होगी? वो होगी ट्वाइस ऑफ के, यहां पर आता था P। अरे भाई ये कौन सा फॉर्मूला लगेगा, अलोंग द एक्सिस वाला, electric field intensity due to a dipole along the axis. क्यों? क्योंकि आपने dipole moment के दो कंपोनेंट किए, ये वाला जो कंपोनेंट है इसके लिए ये P point along the axis आता है। अरे हाँ कि ना? तो इस डायपोल के कारण इस P पॉइंट पर कितनी फील्ड आएगी, कितनी फील्ड इंटेंसिटी आएगी भैया? Two K P upon X cube होता था, लेकिन यहाँ P के कारण नहीं आ रही है, यहाँ P cos theta के कारण आ रही है। तो two times of K P cos theta upon X का क्यूब, अपॉन एक्स का cube, two K P cos theta upon X का क्यूब। वेरी गुड, सेम उसी डायरेक्शन में है जिस डायरेक्शन में dipole moment की, dipole moment का डायरेक्शन है। ओके, अब बात करते हैं P sin theta की। ठीक, P sin theta के लिए ये जो P पॉइंट है, P point P sin theta के लिए अलोंग द इक्वेटोरियल लाइन है, यानी कि परपेंडिकुलर है। अरे हाँ कि ना? हाँ। तो हमको पता है कि इस P sin theta के कारण इस P पॉइंट पर जो फील्ड इंटेंसिटी आएगी वो इसके डायरेक्शन के अपोजिट आएगी, इसके डायरेक्शन के, इसके डायरेक्शन के अपोजिट आएगी। याद करो, याद करो, पढ़ाया है मैंने आपको। आओ ये भी देखो, फटाफट देखो, सटासट देखो। ये देखो dipole moment की डायरेक्शन इधर है बट नेट फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन इधर है। किस केस में? इक्वेटोरियल लाइन के केस में। एक नंबर, एक नंबर तो आपने यहां से पकड़ लिया। आपने बोला भाई ये P sin theta है, इसके लिए ये P पॉइंट इक्वेटोरियल लाइन पर है, ठीक है। तो dipole moment के अपोजिट डायरेक्शन में क्या बनेगी? फील्ड बनेगी। चलो, तो आपने अपोजिट डायरेक्शन में क्या बना दी? फील्ड बना दी, ठीक है ना। इसके पैरेलल नहीं है ये क्या? पैरेलल आना बहुत जरूरी है भैया। ये ऐसा है तो ये ऐसा होना चाहिए, ठीक है ना। हाँ अब सही है। तो ये कितनी आएगी भाई? ये इक्वेटोरियल लाइन वाला केस है, तो यहां पर फील्ड इंटेंसिटी कितनी आएगी, कितनी आएगी? के पी के कारण आ रही है क्या फील्ड इंटेंसिटी? ना ना ना, पी साइन थीटा के कारण आ रही है, तो K P sine theta upon upon X का क्यूब, एक्स का क्यूब। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। अच्छा, इन दोनों ही फील्ड इंटेंसिटी का रिजल्टेंट बनेगा फिर यहां से, इन दोनों के कारण नेट फील्ड इंटेंसिटी आएगी यहां पे। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। जिसका डायरेक्शन यहां से कितना होगा? अल्फा होगा, मैंने ऐसा मान लिया है, है ना। चलिए, तो हम पहले निकालते हैं नेट फील्ड इंटेंसिटी। हम पहले निकालते हैं net field intensity at point P, net field intensity at point P, इसका मैग्नीट्यूड निकाल लेते हैं, फिर डायरेक्शन निकाल लेंगे, ठीक है ना। पहले मैग्नीट्यूड निकाल लेते हैं, फिर डायरेक्शन निकाल लेंगे। चलो, तो twice of K P cos theta P cos theta upon x का क्यूब का स्क्वायर, एक वेक्टर ये हो गया। एक है हमारा K P sine theta upon x का क्यूब अपॉन एक्स का क्यूब होल स्क्वायर। हाँ कि ना? बिल्कुल सही कहा आपने। ओके, आगे देखते हैं। देखिए इसका स्क्वायर करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे, क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा, देखो मुझे एक चीज़ साफ साफ दिखाई दे रही है, पहले मैं आपको बता देता हूँ कि K P upon x cube यहाँ भी है, K P upon x cube यहाँ भी है, दोनों का ही स्क्वायर होने वाला है। रूट से बाहर निकलेगा, स्क्वायर खत्म हो जाएगा, तो बाहर कॉमन निकाल कर मैं ले आता हूँ K P upon x cube, K P upon x cube. क्या आपको इस बात से कोई दिक्कत है? नहीं सर, इस बात से हमको कोई भी दिक्कत नहीं है। चलिए ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, क्या क्या बचेगा अंदर? ट्वाइस ऑफ कॉस थीटा का whole square plus sine theta का होल स्क्वायर, साइन थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है ना। चलिए तो K P upon x cube root के अंदर four cos square theta plus sine square theta, ठीक। साइन स्क्वायर थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ? One minus cos square theta लिख सकता हूँ। अरे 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 याद नहीं आ रहा क्या? Cos square theta plus sine square theta is equals to one, तो हम बोल सकते हैं sine square theta is equals to one minus cos square theta, sine square theta is equals to one minus cos square theta. बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? उसको उठाओ यहाँ पर पुट कर दो, तो ये हो जाएगा one minus cos square theta. अब फोर कॉस स्क्वायर थीटा है, माइनस कॉस स्क्वायर थीटा है, नहीं नहीं सर करके बताओ सर, ऐसे मत करो, सब दिमाग से उड़ जाएगा, कुछ समझ नहीं आएगा, आप तो चले जाओगे, हम रह जाएंगे, ऐसा मत करो सर। अरे रे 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 रे, अरे रे रे रे, अरे रे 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 रे, गोली मारे तेरा दुपट्टा रे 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 रे। हाँ भाई इसको आओ सॉल्व करते हैं। K P upon x cube bracket के अंदर फोर कॉस स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा को आपने लिख दिया है क्या? साइन स्क्वायर थीटा को आपने लिख दिया है plus one minus sine square theta, sorry उल्टा लिख दिया, साइन स्क्वायर थीटा को आपने लिख दिया है one minus cos square theta. तो मैं बोल रहा था फोर कॉस स्क्वायर थीटा से एक कॉस स्क्वायर थीटा चला गया तो थ्री कॉस स्क्वायर थीटा बचा। हाँ सर, तो यहाँ बचा K P upon x cube root के अंदर one plus three times of cos square theta. वाह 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 वाह, वड़ा वाऊ वाऊ वड़ा वाऊ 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 वड़ा वाऊ वाऊ वड़ा वाऊ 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 वड़ा वाऊ वाऊ वड़ा वाऊ वाऊ वाऊ, ठीक है ना। ये क्या आ गया? ये आ गई आपकी net field intensity at point P. दादा आ गई, दादा बाबू मोशाय आ गई, आ गई सर, आ गई, आ गई, आ गई। तो ये फील्ड इंटेंसिटी आपने निकाली है due to the dipole at distance x and theta from the dipole.
अरे हाँ कि ना, हाँ सर, है ना। नेट फील्ड इंटेंसिटी, इसको मिटा देता हूं, net field intensity due to the dipole, due to the dipole, due to the dipole at distance x and angle theta from dipole, from dipole, ठीक है ना। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, इससे अच्छा क्वेश्चन बनकर आपको NEET में मिल सकता है। NEET के लिए ये इंपॉर्टेंट है, है ना, क्योंकि ये किसी पर्टिकुलर एक्स डिस्टेंस और किसी पर्टिकुलर थीटा पर आपसे क्या पूछ रहा है, नेट फील्ड इंटेंसिटी पूछ रहा है। क्या ये बात आपको समझ में आ गई? जी सर समझ में आ गई। आगे बढ़े, आगे बढ़े सर, आगे कैसे बढ़ोगे? अभी आपने सिर्फ मैग्नीट्यूड निकाला है, हमको डायरेक्शन भी तो चाहिए, हमको डायरेक्शन भी तो चाहिए। अच्छा तुमको डायरेक्शन भी चाहिए, आओ डायरेक्शन भी निकाल देते हैं। तो देखो भाई हमको निकालना है डायरेक्शन, तो क्या मैं इसका टेन अल्फा लगाकर निकाल लूं? टेन अल्फा, टेन अल्फा मतलब perpendicular upon base, perpendicular upon base, है ना। इसको आप क्या करो, पैरेलली यहां ले जाओ, तो ये कितना हो जाएगा, K P sine theta upon x cube, upon x cube. समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए, ठीक है ना। तो tan theta is perpendicular upon base, perpendicular upon base, perpendicular upon base, तो परपेंडिकुलर है K P sine theta upon x cube, ठीक है ना, divide by two K P cos theta upon x cube, ठीक है। तो डिवाइड कर दिया तो एक्स क्यूब वापस ऊपर पहुंच जाएगा, नीचे क्या बचेगा, two times of K P cos theta. तो देखो भाई के पी गया, के पी गया, एक्स क्यूब गया, एक्स क्यूब गया, sine theta upon cos theta is tan theta, ठीक है। तो tan alpha is nothing but one by two times of tan theta. तो ये वो रिलेशन है जो आपको याद रखना है, दिस इज दी डायरेक्शन. अच्छा इसको और सिंप्लीफाई करके लिखना चाहें तो alpha is nothing but tan inverse of one by two tan theta, ठीक है ना। ओके नाइस नाइस नाइस। चलिए भाई, तो ये है important this, this and this, यह है इंपॉर्टेंट भैया। आज के लेक्चर को सम अप हम यहीं तक करेंगे। कुछ क्वेश्चंस अभी हमें करना है, मैंने आपको बोला था कि पहले डेरिवेशन देख लें, उसके बाद लगातार हम क्या कर लेंगे, कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे, है ना। काफी कुछ हमने इस लेक्चर में देख लिया है भाई, और बहुत अच्छे नोट्स, प्यारे नोट्स हमने बनाए हैं। ये नोट्स अगर आप चाहो ना, अगर आप अपनी कॉपी में बना लो तो वाह, एक नंबर नोट्स होंगे, जिंदगी भर के नोट्स बन गए हैं आपके। चलिए भाई आगे बढ़े। हाँ सर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखते हैं, आओ। An electric dipole is formed by 4 microcoulomb minus 4 microcoulomb charges at 5 mm distance. Calculate the dipole moment. Calculate the dipole moment. Calculate the dipole moment. Minus 4 into 10 to the power minus 6 coulomb. एक चार्ज ये है, दूसरा चार्ज plus four into ten to the power minus six coulomb, ठीक है ना। ये पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज है, इनके बीच की डिस्टेंस आपको दे दी गई है पाँच एम एम, तो मैं इसको मीटर में चेंज करके five into ten to power minus three metre कर देता हूँ, ठीक है ना। मुझसे बोल रहा है कि dipole moment का मैग्नीट्यूड निकाल कर बताओ, यार क्या है इसमें, कुछ भी तो नहीं है। Q into ten, Q into L, Q into distance, ten to power minus six into five into ten to power minus three, तो ये हो जाएगा कितना, twenty into ten to the power minus nine, यानी कि हो जाएगा two into ten to the power minus eight coulomb metre, two into ten to the power minus eight coulomb metre. Very good, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <clears throat> ये क्वेश्चन थ्री फोर कहाँ से हो गया भैया, क्वेश्चन आगे भी हमने किए हैं क्या, जो थ्री से चालू हो गया एकदम ये, कोई बात नहीं, चलिए। हाँ भाई एक सेकेंड, हमने आगे क्वेश्चन वन टू किए हैं ना, तभी तो ये थ्री फोर हुआ होगा। ओके ओके, वाह यार, ये हमारी टीम इतनी स्मार्ट है ना, हमारी जो कंटेंट टीम है, देखो हमने वन टू पहले ही कर लिए। हाँ, हमारी कंटेंट वाली टीम बहुत तेज है भैया, ऐसा नहीं लेना, हल्के में मत लेना उनको। हाँ ये फोर्थ क्वेश्चन है, three point charges plus Q minus two Q and Q R at points. देखो आपको कंफ्यूज करने के लिए आपको क्या देने लग गया, कोऑर्डिनेट्स देने लग गया, लेकिन हम घबराएंगे थोड़ी ना, ये सब चीजें तो हमारे लिए क्या हो गई अब बच्चों का खेल हो गई है। चलो आओ कोऑर्डिनेट देखो, कोऑर्डिनेट्स है zero y zero z zero, है ना। क्यू रखा हुआ है zero y is equal to A, z is equal to zero पे, मतलब वाई एक्सिस पे रखा हुआ है। आइए, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, जेड एक्सिस होगी तो हम उस पर देखेंगे। चलो, जो आपका प्लस क्यू चार्ज है वो रखा हुआ है वाई एक्सिस में ए पर, ए डिस्टेंस दूर रखा हुआ है, ठीक है, है ना। यहां पर आपका प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है। चलिए, माइनस टू क्यू चार्ज रखा हुआ है जीरो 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 ओरिजिन पे, माइनस टू क्यू चार्ज रखा हुआ है ओरिजिन पे, ठीक है। और फिर से प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है x is equal to A पे, मतलब यहां से ए डिस्टेंस दूर जाओगे आप तो यहां पर आपका प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है, ठीक, okay. The magnitude and direction of the electric dipole moment vector of this charge assembly are, अरे दादा रे क्या है इसमें, इसको तोड़ लो, माइनस क्यू चार्ज इधर कर लो, माइनस क्यू चार्ज इधर कर लो, ये एक डायपोल बन जाएगा, ये एक डायपोल बन जाएगा। इसके कारण जो आपका dipole moment होगा वो इस डायरेक्शन में होगा, इसके कारण जो dipole moment होगा वो इस डायरेक्शन में होगा, इसके कारण जो dipole moment होगा वो इस डायरेक्शन में होगा। ये जो dipole moment बनेगा वो ये पी बन जाएगा, इसका जो dipole moment बनेगा वो पी बन जाएगा। क्यों? क्योंकि ये भी ए डिस्टेंस है, ये भी ए डिस्टेंस है, ये क्यू चार्ज है, माइनस क्यू चार्ज है, ये माइनस क्यू चार्ज, ये क्यू चार्ज है, मैग्नीट्यूड सेम आने वाला है। अरे हाँ कि नहीं dipole moment का? ओके सर, तो इसका रिजल्टेंट आने वाला है बीच से कहीं, ये कितना हो जाएगा root two times of P. अच्छा, पी की वैल्यू कितनी निकाल लोगे भाई? पी की वैल्यू होगी क्यू इंटू ए, समझे कि नहीं समझे? तो ये कितना हो जाएगा root two times of Q into A. देखो ऑप्शन है root two Q A along the Y direction. जो आपका elect-, net electric dipole moment आने वाला है इस चार्ज असेंबली के कारण, वो कहाँ आएगा? क्या वाई डायरेक्शन के अलोंग आ रहा है? नहीं, along the line joining point x0, y0, z0 and x is equals to a, y is equals to a, z is equals to 0। अच्छा, अब आप मुझे बताओ, ये जो लाइन है ठीक है ना। ये बोल रहा है root two Q A, root two Q A तो आ रहा है हमारा along the line joining points x zero y zero z zero, ठीक है, this is x zero y zero z zero and x is equals to A y is equals to A. यहां पर आप देखो, है ना, ये थोड़ा मैंने टेढ़ा बना दिया है, इसको मैं सही कर लेता हूँ। आओ डायग्राम सही बना दूँ, नहीं तो आप बोलोगे सर डायग्राम गलत बन रहा है। एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, हाँ चलो मुझे बताओ इसके कोऑर्डिनेट, अरे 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 सभी मिटा जा रहा है, इसका कोऑर्डिनेट और इसका कोऑर्डिनेट यहाँ पर क्या होगा बताओ। x क्या है, a है, x की वैल्यू a के बराबर है, y की वैल्यू भी a के बराबर है, z कितना है, जीरो है, ठीक है ना। तो मैं बोल रहा हूँ इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो यहीं से होकर जाएगा, आई बात समझ में। और वो कितना होगा, वो होगा रूट टू पी। अभी आपने बताया पी की वैल्यू होगी कितनी, मैग्नीट्यूड कितना होगा, क्यू इंटू ए, ठीक है ना। तो ये कितना हो जाएगा, root two times of Q into A. तो सही बोल रहा है वो, root two Q A along the line joining points x zero y zero z zero and x is equals to A y is equals to A and z is equals to zero. तो आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है ना। क्यू ए तो हो ही नहीं सकता, ये तो पता नहीं क्या लिखा हुआ है। क्लियर है, बहुत आसान था क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। If the magnitude of intensity of electric field at a distance x on the axial line and a distance y on the equatorial line on a given dipole are equal, then x is to y is. If the magnitude, magnitude of intensity of electric field at a distance x on the axial line and at a distance y on the equatorial line, ठीक है, मतलब दोनों लाइन आपको देखनी है। एक आपका डायपोल बना रहा हूं मैं, ठीक, ध्यान से सुनना। ये जो है ये y distance ऊपर है, ठीक है ना, और ये कौन सी लाइन कहलाएगी, इक्वेटोरियल लाइन। ये कौन सी लाइन कहलाएगी, इक्वेटोरियल लाइन। ये कौन सी लाइन है, इक्वेटोरियल लाइन, इक्वेटोरियल लाइन, ठीक है ना। अच्छा, और वो बोल रहा है एक x distance पे, यहां से x distance पर एक पॉइंट है, मान लीजिए ये पॉइंट वो है, तो ये जो लाइन कहलाएगी, ये, ये कौन सी लाइन कहलाएगी, ये कहलाएगी एक्सियल लाइन। क्या कहलाएगी ये, एक्सियल लाइन। चलो मुझे बताओ अलोंग द एक्सिस और अलोंग द इक्वेटोरियल लाइन के आपको फॉर्मूले पता है electric field इंटेंसिटी के? बिल्कुल पता है सर, तो लिखो ना यार, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है। एक्स डिस्टेंस पर जो फील्ड इंटेंसिटी होगी वो होगी twice of K P upon X का क्यूब, और वाई डिस्टेंस पर जो फील्ड इंटेंसिटी होगी वो होगी के पी अपॉन वाई का क्यूब, के पी अपॉन वाई का क्यूब होगी कि नहीं होगी? चलिए अब ये बोल रहा है कि जो फील्ड इंटेंसिटीज है वो आपस में बराबर है भाई, E X is equal to E Y, उसने खुद बोला अपने मुंह से, तो ले लो, क्या दिक्कत है। यहां पर लिखो twice of K P upon X cube. अच्छा एक बात ध्यान से सुनना, एक बात ध्यान से सुनना, यहां पर एक माइनस लगा होता है फॉर्मूले में, वेक्टर फॉर्म में जब लिखते हैं। अभी हमको सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए तो इसलिए हम यहाँ पर माइनस साइन नहीं लगा रहे हैं। Is equals to K P upon Y cube, के पी के पी गया, एक्स बाय वाई का रेशो आपसे पूछ रहा है ना, एक्स बाय वाई का रेशो आपसे पूछ रहा है, तो two is equals to x cube upon y cube. मैं क्या करता हूँ, क्यूब रूट लगा देता हूँ दोनों साइड्स, तो ये हो जाएगा टू की power one by three is equals to x by y. तो एक्स बाय वाई का रेशो कितना आ गया, रूट, अरे cube root of two is to one, answer आ गया ये। क्लियर है? Okay sir, nice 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 nice. Next question क्या है? A given charge is situated at a certain distance from an electric dipole in the end on position. End on position experiences a force F. If the distance of the charge is doubled, the force acting on the charge will be end on position. End on position, end on position कहाँ गया भैया? जहां हमने डेरिवेशन किया था, किधर गया, किधर गया, किधर गया? End on position, end on position. ठीक, समझ गए कौन सा केस लगाना है? आओ, समझ गए कौन सा केस लगाना है? जी सर समझ गए। एंड ऑन पोजीशन के लिए यार कुछ भी नहीं। अलोंग दी एक्सिस का फॉर्मूला क्या होता है फील्ड इंटेंसिटी का? Along the axis, E net along axis, along axis, इसका फॉर्मूला क्या होता है बताओ मुझे जल्दी से। Two K P upon x cube होता है कि नहीं होता है, है ना? वो बोल रहा है कि फोर्स एक्सपीरियंस्ड, यहां पर ये आपके पास फील्ड इंटेंसिटी का फॉर्मूला है, फोर्स का नहीं है। लेकिन आप जानते हो, अभी आपने पढ़ा हुआ है मुझसे कि force is nothing but Q into E, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? हाँ सर बिल्कुल पढ़ा है। तो आप बोल सकते हो F along axis, F along axis क्या होगा, Q into E, E की वैल्यू कितनी है, twice of K P upon x cube, है कि नहीं है? अरे है कि नहीं है? बिल्कुल है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपका फोर्स है अलोंग एक्सिस, अलोंग एक्सिस वो क्या है, inversely proportional to x cube है, क्योंकि के क्या है, कांस्टेंट है, पी क्या है, कांस्टेंट है। चार्ज तो बदल नहीं रहा, चार्ज तो वही है, सिर्फ आप क्या बदल रहे हो, डिस्टेंस बदल रहे हो, एक्स की वैल्यू वेरी करा रहे हो। तो आप बोल सकते हो एफ अलोंग एक्सिस क्या है, inversely proportional to x cube है। अच्छा, उसने बोला डिस्टेंस डबल कर दो, ठीक है ना, तो हम बोल देते हैं F one upon F two is equals to x two upon x one, क्योंकि क्या है, डिस्टेंस से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अरे भैया देखो ना, जो फोर्स है वो डिस्टेंस से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, है ना, तो F one upon F two is equals to x two upon x one की power three. Okay, F one upon F two is equals to, पहले डिस्टेंस आपने मानी है एक्स, सॉरी एक्स टू तो क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी ना एक्स की। पहले डिस्टेंस एक्स वन आपने ली है एक्स, उसकी जस्ट डबल हो गई है एक्स टू, इसका कर दो क्यूब, एक्स से एक्स कट गया, टू का क्यूब कितना हो गया, एट हो गया। तो हम बोल सकते हैं F two is nothing but F one by eight, F one by eight. समझे कि नहीं समझे? बिल्कुल समझ गए। अरे समझे कि नहीं समझे? बिल्कुल समझ गए। F two is equal to F one by eight, तो आंसर आ गया कितना, एफ बाय एट।
Clear? Next question, next question, two electric dipoles of moment P and 64P are placed in opposite direction on a line at a distance of 25 centimeter. अच्छा, the electric field will be zero at a point between dipoles whose distance from the dipole of the uh, of the moment P is. Electric field zero चाहिए, क्या चाहिए? Electric field zero चाहिए। Two electric dipoles of moment P and 64P। चलिए हमने मान लिया ये electric dipole है P का और यहाँ से electric dipole है कितना, 64P का, ठीक है ना। Are placed in opposite direction on a line at a distance of 25 centimetre. यहां से कितनी डिस्टेंस पर है, 25 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर है, ठीक। <clears throat> ठीक है। The electric field will be zero at a point when dipoles whose distance from the dipole moment P is. चलो dipole moment P is मतलब आपको P वाले dipole moment से पता करना है कितनी डिस्टेंस पर फील्ड इंटेंसिटी जीरो हो रही है। मैंने बोला भाई x distance पर आपको नेट फील्ड इंटेंसिटी क्या मिल रही है, जीरो मिल रही है, ऐसा बोला गया। तो आप तैयार हैं सॉल्व करने के लिए? बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। मुझे बताओ इस 64p वाले की जो फील्ड इंटेंसिटी होगी क्या उसकी डायरेक्शन ये होगी? हाँ सर। P वाले की क्या होगी? यहाँ लिख देता हूँ 64p और यहाँ इसकी क्या होगी, P, ठीक होगी कि नहीं होगी? हाँ सर। ये एक दूसरे को कब कैंसिल आउट कर पाएंगे, कब बैलेंस कर पाएंगे? जब इनका मैग्नीट्यूड एक दूसरे के बराबर हो जाएगा। तो चलो हम बोल सकते हैं कि जब E64 यानी कि field intensity due to 64p, field intensity due to P के बराबर हो जाएगी, या आप ऐसा लिख सकते हो, इसको इस तरीके से लिख लो, vector sum plus P is equals to zero हो जाएगा, है ना। अब हम मैग्नीट्यूड ले लेते हैं, हम जानते हैं भैया इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड बराबर होगा तभी एक दूसरे को क्या कर पाएंगे, जीरो कर पाएंगे। अगर इधर 10 होगा इधर 10 होगा तो ही तो यहाँ पर नेट जीरो आने वाला है, समझे कि नहीं समझे? मतलब अपोजिट डायरेक्शन होगी बट मैग्नीट्यूड क्या होगा, सेम होगा। तो हम मैग्नीट्यूड से खेलते हैं, इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा फील्ड इंटेंसिटी का, के इंटू पी यानी कि sixty four P upon x का क्यूब। अच्छा ये अगर एक्स है तो ये कितना होगा, अगर ये एक्स है तो ये कितना होगा मुझे बताओ। टोटल डिस्टेंस 25 थी तो ये हो जाएगा 25 माइनस एक्स, होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो ये आ गया 25 माइनस एक्स का whole cube is equal to K into P upon x का क्यूब। चलो के पी के पी गया, क्या बचा 64 is equal to 25 minus x upon x का क्यूब। चलो वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर आप क्यूब रूट लगा दो तो ये कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह चौको चौंसठ, ये हो जाएगा four is equal to twenty five minus x upon x, ये हो जाएगा four x plus x is equal to twenty five, यानी कि five x is equal to twenty five, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव बटे फाइव, काटा कितना आया पाँच सेंटीमीटर। मतलब मतलब पी dipole moment से पाँच सेंटीमीटर आप दूर जाओगे तो यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगी, नेट फील्ड इंटेंसिटी जीरो मिल जाएगी। आंसर कितना आ गया, पाँच सेंटीमीटर। क्लियर, बहुत बढ़िया, शानदार। आगे बढ़ते हैं, और कोई क्वेश्चन है हमारे पास? आ, एक क्वेश्चन और है। The electric field at a point due to an electric dipole on an axis inclined at an angle theta less than 90 degree to the dipole axis, okay, is perpendicular to dipole axis. Is perpendicular to dipole axis, मतलब समझने की जरूरत है। माइनस क्यू चार्ज, अरे यार बहुत नीचे बना देता हूं मैं, थोड़ा जगह चाहिए ना मुझे। Minus Q charge plus Q charge, ठीक है ना। dipole moment की डायरेक्शन हो गई ये, dipole moment की डायरेक्शन हो गई ये, this is the direction of dipole moment. यहां से एक्स डिस्टेंस दूर और थीटा पर, है ना, ये हो गया आपका पॉइंट पी, एक्स डिस्टेंस दूर और थीटा पे। क्या बोल रहा है वो? The electric field at a point due to an electric dipole on an axis inclined at angle theta which is less than 90 degree to the dipole axis, ठीक है, less than 90 degree, is perpendicular to the dipole axis। मतलब जो नेट फील्ड इंटेंसिटी आ रही है इस पॉइंट पर वो क्या है, perpendicular to the dipole axis है। This is the dipole axis, this is the dipole axis, इसके क्या है, परपेंडिकुलर है। यहाँ पर जाएगा आपका, यहाँ पर जाएगा अलोंग द एक्सिस वाला फील्ड इंटेंसिटी, यहाँ पर जाएगा, ठीक, समझे कि नहीं समझे? अरे यार ये हमने किया था ना अभी सॉल्व, कहाँ गया जनरल पॉइंट वाला केस, ये देखो, ये देखो कहाँ गया। अरे भैया इसके कारण देखो, इस पी कॉस थीटा के कारण along the axis field intensity बनी थी, पी साइन थीटा के कारण along the equatorial line field intensity बनी थी। इन दोनों का नेट निकल कर आया था ये, जिसका एंगल हमने यहाँ से अल्फा लिया था। समझे कि नहीं समझे? ये इस बार ये बोल रहा है कि अगर डायपोल एक्सिस ये है, this is the dipole axis, इस डायपोल एक्सिस के परपेंडिकुलर होने वाला है ई नेट। ई नेट जो है वो डायपोल एक्सिस के क्या होने वाला है, परपेंडिकुलर होने वाला है। आई बात समझ में? ओके ठीक है। क्वेश्चन कहाँ गया, क्वेश्चन कहाँ गया, अरे क्वेश्चन कहाँ गया, ये रहा क्वेश्चन। ठीक, ये जो होने वाला है ये डायपोल एक्सिस के परपेंडिकुलर होने वाला है, alpha angle, this is the dipole axis. अरे हाँ कि ना, तो आपको बोला गया कि ये परपेंडिकुलर होने वाला है, मतलब ये एंगल आपको कितना दिया है, 90 डिग्री। आई मेरी बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई। चलो आओ देखो, अगर ये थीटा है तो ये 90 है, ये 90 है तो ये कितना है, 90 माइनस थीटा है। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। अगर ये 90 माइनस थीटा है तो ये कितना है, अल्फा की वैल्यू भी कितनी है, 90 माइनस थीटा। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, 90 माइनस थीटा। अल्फा की वैल्यू है 90 माइनस थीटा के बराबर। अब यहाँ पर एक रिलेशन याद करो, हमने निकाला था। क्या रिलेशन निकाला था भाई? अल्फा आप कैसे निकालोगे, तो उसका रिलेशन था हमारे पास tan alpha is equals to one by two tan theta. हमसे क्वेश्चन में पूछा है कि थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करो। आपने अल्फा 90 माइनस थीटा के बराबर निकाल दिया है, तो tan 90 माइनस थीटा अच्छे से लिख देता हूँ, tan 90 minus theta, tan 90 minus theta is equals to half tan theta. Tan 90 minus theta first quadrant में आ जाएगा, क्या बन जाएगा, cot theta. Cot theta is equals to one by two tan theta. समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। अच्छा, कॉट थीटा को आप क्या लिख सकते हो, कॉट थीटा को आप लिख सकते हो वन अपॉन टेन थीटा। क्या लिख सकते हो, one upon tan theta, one upon two tan theta, ठीक। ये क्या हो जाएगा, tan square theta is equals to two के बराबर। टेन स्क्वायर थीटा किसके बराबर हो जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा बराबर हो जाएगा टू के। तो थीटा किसके बराबर हो जाएगा, टेन इनवर्स रूट टू के, नहीं, थीटा किसके बराबर हो जाएगा, टेन इनवर्स रूट टू के। एक नंबर, आगे बढ़ते हैं भाई। Next is, next is the topic force on a dipole in uniform electric field. Force on a dipole in a uniform electric field. ये यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है बाबा, यहाँ पर मैं एक डायपोल प्लेस करने वाला हूँ। आइए, मैंने एक डायपोल प्लेस कर दिया है ना, ठीक है। ये किसी एंगल पर नहीं है अभी, along the x, along the direction of field है, है ना, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। चलो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो dipole moment की डायरेक्शन होगी, क्या dipole moment की डायरेक्शन ये है? हाँ sir, this is the direction of dipole moment. Okay, मुझे एक बात बताइए, इस, इस चार्ज पर, इस नेगेटिव चार्ज पर कितना फोर्स लग रहा होगा? तो हम जानते हैं F is nothing but Q into E। तो यहाँ पर जो फोर्स लग रहा होगा वो लग रहा होगा माइनस क्यू इंटू ई। ये माइनस साइन क्या बताता है कि जिस डायरेक्शन में फील्ड है, फील्ड इंटेंसिटी की जो डायरेक्शन है उसके अपोजिट क्या लग रहा है, फोर्स लग रहा है, ठीक है ना। और इस पॉजिटिव चार्ज पे कितना फोर्स लग रहा होगा, इस पे लग रहा होगा, इस पर फोर्स लग रहा होगा Q into E, Q into E। इसका मतलब अगर आपसे कोई पूछे कि net force on the dipole कितना लग रहा है, net force on the dipole placed in a uniform electric field, placed in uniform electric field, net force on the dipole uh, placed in uniform electric field कितना हो जाएगा, minus Q E plus Q E is equals to zero, is equals to zero. तो यहां से एक इंपॉर्टेंट नोट निकल कर आएगा, यहां से एक इंपॉर्टेंट नोट निकल कर आएगा, the net force, net force on the dipole, net force on the dipole, net force on the dipole placed in uniform, placed in, placed in uniform electric field, placed in uniform electric field is zero. Net force on the dipole placed in uniform electric field is zero. चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं, चलो वेरी गुड। अच्छा, अब आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा कि सर ये तो along the along the direction था डायपोल। अरे जो डायपोल एक्सिस थी या डायपोल की जो डायरेक्शन थी वो किस डायरेक्शन में थी, किसके डायरेक्शन के पैरेलल थी भैया, फील्ड के पैरेलल थी। अगर मैं इसको किसी एंगल पर ले जाऊं तो फिर क्या होगा सर, तब भी फोर्स सेम रहेगा क्या? आइए देखते हैं। तो मैंने एक और डायपोल बनाया है, ठीक है ना, ये एक डायपोल है जो electric field की डायरेक्शन से थीटा पर क्या है, इंक्लाइंड है। यहाँ पर है पॉजिटिव क्यू चार्ज, यहाँ पर है negative Q charge, positive Q charge, negative Q charge, ठीक है ना। ओके, यहाँ पर फोर्स कितना लग रहा होगा, यहाँ पर फोर्स लग रहा होगा F is equals to, यहाँ पर फोर्स लग रहा होगा F is equals to Q into E positive का, है ना, और यहाँ पर फोर्स लग रहा होगा इस डायरेक्शन में F is equals to minus Q into E, है ना, किसी पर्टिकुलर एंगल थीटा पे। तो हम बोल सकते हैं net force on the dipole at particular angle theta is nothing but Q E minus Q E is equals to zero, फिर जीरो आ गया, है ना। तो net force on the dipole placed in uniform electric field is zero. पक्का? हाँ सर पक्का, हंड्रेड परसेंट। हाँ सर हंड्रेड परसेंट। टॉर्क वर्क लग सकता है, टॉर्क की बात नहीं कर रहा हूं मैं यहाँ पर, टॉर्क वर्क की बात मैंने अभी नहीं की है, मैंने सिर्फ फोर्स की बात की है भैया कि एक लग रहा है इस डायरेक्शन में, एक लग रहा है इस डायरेक्शन में, तो आप बोलोगे एक पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में लग रहा है, एक नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में लग रहा है, तो नेट फोर्स हमेशा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर बात है? हाँ सर क्लियर बात है। चलिए भाई, तो इसी के साथ करते हैं इस लेक्चर को खत्म। हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे torque on the dipole, torque on a dipole placed in a field, ठीक है ना, देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अभी हम करते हैं इस लेक्चर को खत्म। आपको पता है Magnet Brains की अपनी खुद की वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम नाम से, जहां पर हम जितना भी कंटेंट आपको यूट्यूब पर प्रोवाइड करते हैं ना, सब फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ भी आपको प्रोवाइड किया जाता है। आपको गूगल पर जाना है, टाइप करना है magnet brains डॉट कॉम, ये वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। यहाँ जाकर आप उतना ही खुश हो जाएंगे जितना कि ये बच्चा है। जितना भी कंटेंट यूट्यूब पर है सब यहाँ पर एक के बाद एक प्रॉपरली अरेंज करके आपको दे दिया है। जैसे आप NEET के स्टूडेंट हैं तो आप NEET पे क्लिक करेंगे, जैसे ही आप NEET पे क्लिक करेंगे तो NEET के अंदर जितनी भी चीज़ें आपको पढ़ाई गई हैं सब एक के बाद एक अरेंज करके आपको दिखा दी जाएंगी। ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन ये यूट्यूब से मैं बोलूँगा ज़्यादा ऑर्गेनाइज तरीके से आपको यहाँ प्रोवाइड कर दी गई है। मान लीजिए आप फिजिक्स देखना चाहते हैं, आप फिजिक्स पे वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे तो मैंने जितना भी कंटेंट आपको दिया है सब एक के बाद एक यहाँ पर अरेंज आपको देखने को मिलेगा। आप किसी भी लेक्चर पे क्लिक करेंगे तो लो भाई मैं आपको यहाँ पर पढ़ाता हुआ दिख जाऊंगा। आई बात समझ में? हमारी आइडियोलॉजी है कि हम कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करते हैं, और फ्री का मतलब ये नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ किया गया हो। कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। बदले में हम चाहते हैं थोड़ा, बदला नहीं चाहते, बदले में हम चाहते हैं थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सपोर्ट आपसे, और वो आप हमें कैसे दे सकते हैं? हमारे वीडियोस को लाइक करके, channel Magnet Brains IIT JEE and NEET को सब्सक्राइब करके, और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर करके। चलिए इसी के साथ करते हैं लेक्चर को खत्म। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.